नमस्कार, वंदे मातरम, जय हिंद। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है प्यारे साथियों, हार्दिक अभिनंदन है आपके अपने YouTube channel Competition Guru में। तो मेरे प्यारे साथियों, आप सभी लोग जल्दी से फटाफट से लाइव आ जाएं और एक बार मुझे कंफर्म करा दें कि आप लोगों को ऑडियो और वीडियो क्लियर है। अगर आप लोगों को ऑडियो वीडियो क्लियर है मेरे प्यारे साथियों, तो जल्दी से एक बार थम्स अप करके मुझे बता दें कि हाँ भाई सब कुछ क्लियर है, ओके है भाई, ओके है, क्लियर है सारा कुछ। चलो तो एक मिनट में आप लोगों के सभी के कमेंट देख लेता हूं, क्योंकि बाद में हम कमेंट नहीं लेंगे, जो ज़रूरत के होंगे वही लेंगे। चेतन, राहुल, पूनम, क्वीन, पीके, रविंद्र सिंह, सभी दोस्तों का मोस्ट welcome. तो पहले हम क्लास को स्टार्ट करें, इससे पहले ये समझ लेते हैं कि इस टॉपिक या इस क्लास के अंदर अंदर हम क्या-क्या चीज़ें पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों आज की क्लास में हमारा एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा क्लॉक। अब क्लॉक टॉपिक आपके हर एक एग्जाम में आता है, कोई भी एग्जाम हो, चाहे एसएससी का हो, रेलवे का हो, पुलिस का हो, स्टेट एग्जाम हो। अभी वीडियो का विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर का एग्जाम आने वाला है, री एग्जाम, उसके लिए भी बहुत ही सफिशिएंट क्लास रहेगी ये। तो आप उस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो भी इस क्लास को डेफिनेटली देख सकते हैं। सर क्या यहाँ से क्लॉक करने के बाद में हमें कहीं और से भी पढ़नी पड़ेगी? नहीं, आप यहां से क्लॉक टॉपिक को कंप्लीट कर लें, किसी भी राइटर की कोई भी बुक उठा लें, एक एक प्रश्न आपका सॉल्व होगा, ये हमारा आपसे वादा है। ठीक है, इसकी पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रखा है Teligram का, वहां पर मिल जाएगी। जब क्लास कंप्लीट होगी उसके बाद सॉल्यूशन की भी, विदाउट सॉल्यूशन की भी दोनों पीडीएफ मिल जाएंगी। ठीक है, सारी चीजें मिल जाएंगी। चलिए शुरुआत करते हैं। हर एक एग्जाम के लिए काम करेगा, बीच में अब कमेंट आपकी नहीं ली जाएगी। जो भी स्टूडेंट जो भी कमेंट थी आपने कर दिया। यूट्यूब इतिहास में पहली बार ऐसी ट्रिक, यानी आप लोगों ने ऑलरेडी देखा होगा यूट्यूब पर, या मैंने भी लगातार देखा यूट्यूब पर, ऐसी ट्रिक यूट्यूब पर तो बिल्कुल भी नहीं है जो आज आप सीखने वाले हो। ठीक है, दूसरी बात, कोई भी ऐसी क्लिक बेट वाला सिस्टम नहीं होगा। आज क्लॉक, यानी क्लॉक को हिंदी में घड़ी कहा जाता है, एक वीडियो में घड़ी का अंत, यानी एक ही वीडियो में सारा कुछ कंप्लीट हो जाएगा। आपके सामने लेटेस्ट पैटर्न, यानी जो लेटेस्ट पैटर्न एग्जाम में बने हैं लास्ट एग्जाम्स में, वो क्वेश्चन भी मैंने लिए हैं। Master Class है, बहुत दिनों के बाद आपको देखने को मिल रही होगी। ठीक है, Master Class. चलो सब कुछ मिलेगा भाई, सब कुछ मिलेगा, सब कुछ मिलेगा। अब शुरुआत कर देते हैं हम लोग। देखिए ये आपके सामने एक ब्लैंक घड़ी है, खाली घड़ी है, ठीक है। अब आपके सामने जब ये मैंने घड़ी दिखाई है तो यहां पर ऑलरेडी आपके पीडीएफ में ये सारे सेक्शन मिल जाएंगे आपको आराम से, ठीक है। फ्री मिलेगा सारा कुछ, पीडीएफ फ्री होगी, बिल्कुल चिंता ना करो। हम जब घड़ी देखते हैं तो घड़ी हमें कुछ इस प्रकार की दिखाई देती है, हाँ या ना? दिखाई देती है इसी प्रकार की? जी सर बिल्कुल आप ठीक करें, ऐसी ही घड़ी हमें दिखाई देती है। दो बातों पे खास ध्यान रखना है आपको। आपके पास एक पेन और एक पेपर होना चाहिए, बिना पेन पेपर के आप बिल्कुल मत बैठना, किसी काम की आपकी क्लास नहीं रहेगी। दूसरी बात, आप ये कहो कि सर जल्दी जल्दी पढ़ाओ, तो वो भी आप बिल्कुल टेंशन फ्री रहो, हम अपने हिसाब से पढ़ाएंगे। आपको ये टॉपिक क्रिस्टल क्लियर करा देंगे आज जितनी भी ये क्लास होगी, इसके बाद आपको कोई क्लास नहीं देखनी है, ठीक है, मतलब क्लॉक टॉपिक से संबंधित। तो देखो यहां पर ना आपने देखा सर हमारे पास घड़ी के अंदर बारह घंटे होते हैं, यानी जब एक घड़ी कंप्लीट अपना टर्न लेती है, आस गोल घूम जाती है, तो कितना एंगल घूमती है? तो आप कहेंगे सर 360 डिग्री घूमती है। यानी मैं कहूं आपसे कि अगर कोई सुई यहां थी, वो मिनट की, सेकंड की, घंटे की कोई भी हो, अगर यहां से कंप्लीट इस तरीके से घूम करके फिर दोबारा यहीं पहुंच गई तो वो कितना डिग्री एंगल चली है? तो आपका आंसर होगा सर वो तो 360 डिग्री चली है। बोला हाँ या ना? बिल्कुल सर 360 डिग्री होता है, क्योंकि आपने क्लॉक में भी पढ़ा होगा और इसके अलावा Direction test में भी पढ़ा होगा। अगर मैं Direction test भी देखूं तो इस प्रकार से आपका रहता है। बोला सर यहां से यहां तक का जो एंगल होता है ये 90 डिग्री का एंगल होता है, और यहां से यहां तक का ये भी 90 डिग्री का एंगल है। तो अगर 12 से 6 तक मैं देखूं तो ये 180 डिग्री का एंगल है, लेकिन 12 से 3 तक देखूं तो ये 90 डिग्री का एंगल है। अगर इस पूरे को आपको डिवाइड करना है, मान लो ये 360 360 डिग्री का है और घंटे कितने हमारे पास 12, तो मैं अगर 360 डिग्री को 12 से भाग कर दूंगा तो ये 12 दूनी 24, 12 तीन 36, यानी 30 डिग्री। यानी आप लोग ये कह, कह सकते हैं कि सर जब कभी भी मैं एक स्टेप चलूंगा घड़ी का तो वो होगा आपका 30 डिग्री। कितना होगा वो? 30 डिग्री होगा, हाँ या ना? अगर मैं कहूं आपसे 12 से यहां तक चलूं मैं, ठीक है, 12 से 1 तक चलूं तो ये कितना डिग्री होगा? बोला सर 30 डिग्री होगा, राइट, 30 डिग्री होगा, डेफिनेटली 30 डिग्री होगा। 1 से 2 तक चलूंगा तो फिर आपका 30 डिग्री होगा, 1 से 2 तक चलने के लिए भी 30 डिग्री होगा, यानी 30 डिग्री हो गया। ये अगर मैं मिनट में देखूं तो कितने मिनट में 30 डिग्री हुआ है? ये गैप आपका 5 मिनट का होता है। क्यों? क्योंकि यहां से यहां तक देखो 1 मिनट, 2 मिनट, 3, 4 और एक 5, 5 मिनट में होता है। और अगर मैं इस गैप को केवल 1 मिनट में देखूं तो ये कितना होगा? बोला सर आप 30 को 5 से भाग कर लो, ठीक है, आंसर आ जाएगा। चलो इतना क्लियर है। तो ये आपको समझ में आ गया कि भाई हमारे पास जो गैप होता है घड़ी के अंदर कंप्लीट 360 डिग्री का होता है। 360 डिग्री का गैप कंप्लीट होता है कितने घंटे में? बोला सर 12 घंटे में हमारे पास घड़ी जो चलती है वो 12 घंटे नहीं कह सकते, कंप्लीट एक चक्कर लगाने में हम ये कह सकते हैं, एक चक्कर लगाने में या एक रूट पूरा कंप्लीट करने में उसको 360 डिग्री घूमना होता है। लेकिन इसको 12 स्टेप क्लियर करने होते हैं, चाहे वो घंटे की सुई हो, मिनट की सुई हो या फिर वो सेकंड की सुई हो, उसे 12 स्टेप क्लियर करने ही होंगे। यानी 12 स्टेप में वो कितना चलेगी, 360/12, तो 30 डिग्री चलेगी। यानी जब भी वो एक स्टेप क्लियर करेगी तो वो 30 डिग्री चलेगी। एक स्टेप बराबर, एक स्टेप बराबर 360, सॉरी 30 डिग्री। हाँ या ना? बोला सर क्लियर है। ये बात समझिए, 12 स्टेप में चलेगी 360 और एक स्टेप में कितना चलेगी, 30 डिग्री। ठीक है, चलो अब आते हैं नेक्स्ट आगे। अब घड़ी की मैंने आपको तीन आकृतियां दिखा रखी हैं, यहां दिखाई दे रही होंगी तीनों की तीनों। अब मैंने ये इसलिए तीन आकृतियां घड़ी की दिखाई हैं क्योंकि घड़ी के अंदर होती हैं तीन सुइयां। कितनी सुइयां होती हैं घड़ी के अंदर? तीन सुइयां होती हैं। एक सबसे तेज चलने वाली सुई होती है सेकंड की सुई, ये सबसे बड़ी भी होती है देखने में। देन उसके बाद दूसरी सुई होती है आपकी मिनट की सुई, जो उससे छोटी होती है और सेकंड की सुई से थोड़ा धीरे चलती है। एक तीसरी सुई होती है घंटे की सुई, जो सबसे धीरे धीरे चलती है। ठीक है, ये तीन सुइयां होती हैं। तो जो सबसे छोटी सुई है, मान लो मैंने उसको तीन पे लगाया, तो आप इसको पहचानेंगे कैसे, ये घंटे की सुई है क्योंकि ये सबसे छोटी है। अब मान के चलिए मैंने मिनट की सुई को थोड़ा सा बड़ा कर दिया, तो आप कहेंगे सर ये मिनट की सुई है। ठीक है, लेकिन एक और सुई मैंने ली जिसको मैंने कंप्लीट बड़ा कर दिया, तो मैंने देखा कि सर ये सेकंड की सुई है। तो हमारे पास तीन तरह की सुइयां हैं, मिनट की सुई, घंटे की सुई, सेकंड की सुई। अगर आपको घड़ी में ही देखना है तो देखो ये घड़ी खराब मेरे पास रखी हुई है, इसमें भी देख सकते हो आप, हालांकि ये चल नहीं रही, बंद है। ये वाली सुई आपकी सेकंड की सुई है, ये आपकी मिनट की सुई है और ये आपकी सेकंड की सुई है। क्लियर? ये तीन सुइयां हमारे पास नॉर्मली हैं। अब अगर ये तीन सुइयां हमारे पास हैं तो हमें पता है कि सर इन तीन सुइयों का ही पूरा खेल है हमारे पूरे क्लॉक टॉपिक के अंदर, और कुछ नहीं है। तो हमें इन तीनों सुइयों के बारे में अच्छे से समझना पड़ेगा कि कौन सी सुई कितना देर में कितना चलती है। अगर ये चीज हम क्रिस्टल क्लियर कर लेते हैं तो हमारे पास तीन प्रश्न तो यहीं से क्लियर हो जाएंगे। चलो नेक्स्ट पेज पे देखिए, जैसे मैंने यहां पर एक क्लॉक बनाई है, चलो एक और ब्लैंक पेज लेते हैं खाली, उस पर समझने का प्रयास करते हैं या इसी पे समझेंगे, इसको थोड़ा छोटा कर लेंगे। ये हमने सुई घड़ी बनाई। अब देखिए यहां पर सबसे पहले एक सुई की बात करते हैं हम, मिनट की सुई की, जो सबसे इंपॉर्टेंट सुई है मिनट की सुई। ठीक, तो आप हेडिंग डालेंगे मिनट एंड, क्या डालेंगे? Minute end.
इंग्लिश में इसको मिनट एंड कहते हैं और हिंदी में कहेंगे मिनट की सुई, मिनट की सुई। बोला हाँ या ना सर? कहेंगे मिनट की सुई? डेफिनेटली, बिल्कुल सर। तो ये सबसे पहला प्रश्न है हमारा, सबसे पहला प्रश्न है, हमें समझना है मिनट की सुई को। अब ये बताइए कि मिनट की सुई, जैसे अब ये सुई है कंप्लीट, अब मिनट की सुई दिख रही है आपको, ये वाली सुई जो ये वाली सुई है, ये मिनट की सुई है। अब मान लो कि ये चक्कर अपना पूरा एक लगा दे तो कितने डिग्री मूव करेगी, ये देखो जरा आप, देखो यहां से घूम रही है, ये घूम करके बारह पर आ गई। इसने ये पूरा चक्कर लगाया यहां से यहां तक, कितनी देर में लगाया है? एक घंटे में। क्योंकि यहां देखो पहले बारह बजे हुए थे, अब वो सुई घंटे वाली एक पर चली गई। हम कहेंगे एक घंटे में 360 डिग्री घूमी है, हाँ या ना, आपके सामने की बात है। तो यहां हम लोग कहेंगे कि सर मिनट की जो सुई है वो एक घंटे में, अच्छा एक घंटे को दूसरी भाषा में हम 60 मिनट कह सकते हैं या नहीं? बोला सर बिल्कुल कह सकते हैं। तो हमने कहा कि भैया 60 मिनट के अंदर अंदर ये सुई कितना चली है? 360 डिग्री चली है, हाँ या ना? हाँ या ना? बोला बिल्कुल सही, एक घंटे में 360 डिग्री चली है। अगर मैं आपसे ये पूछूं, देखो 60 मिनट में 360 डिग्री, अगर मैं आपसे ये पूछूं कि एक मिनट में कितना चली है, एक मिनट में कितना चली है, तो आपका आंसर क्या होना होना चाहिए बताओ? बोला सर एक मिनट के लिए 360 बटे आप 60 कर लो, 360 बटे 60 कर लो। देखो जीरो से जीरो और छह छिक्के छत्तीस, तो ये पूरा जो कटा हमारा यहां से जीरो से जीरो कट के छह से छत्तीस छह बार कटा, तो हमारी जो चली है वो सुई चली है छह डिग्री। तो यानी हम लोग ये भी तो कह सकते हैं कि सर एक मिनट में जो मिनट की सुई चली है वो कितना डिग्री चली है? बोला सर छह डिग्री चली है। ये याद रखने वाली बात है, ये समझने वाली बात है, बस ठीक है। समझने वाली बात कौन सी है? ये पूरी। याद रखने वाली बात कौन सी है? नीचे वाली। याद ये रखना है, समझना ये है। केवल एग्जाम के लिए पढ़ रहे हो तो ये जानकारी जरूरी है, लेकिन अपने आप पर काम करने के लिए पढ़ रहे हो तो ये जानकारी भी जरूरी है। एक चीज क्लियर हुई, मिनट की सुई। चलो अब मिनट की सुई के बाद, मिनट की सुई के बाद जो हमारी दूसरी चीज इंपॉर्टेंट होती है वो कौन सी सुई होती है भाई? वो कौन सी सुई होती है? देखो जरा, मिनट की सुई के बाद होती है हमारी इंपॉर्टेंट सुई घंटे की सुई। एक मिनट रुकना, मिनट की सुई के बाद हमारी दूसरी सुई होती है घंटे की सुई, या इसको आवर एंड बोलते हैं, आवर एंड यानी घंटे की सुई, घंटे की सुई। ठीक, अब घंटे की सुई के बारे में हम लोग थोड़ा सा ध्यान से समझते हैं। देखो ये है घंटे की सुई, देखना यहां ध्यान से, ये मैं पहले से बारह पे कर देता हूं। देखो ये है घंटे की सुई, कौन सी वाली, जो बारह पर दिखाई दे रही है ना। ये पूरा चक्कर लगाएगी ना यहां से यहां तक, तो कितनी देर में लगाएगी? देखो यहां से यहां तक एक घंटे में केवल देखो तीस डिग्री घूमी है, दो घंटे में साठ डिग्री घूमी है, तीन घंटे में नब्बे डिग्री घूमी है, यानी एक घंटे में एक स्टेप क्लियर कर रही है। तो यहां से यहां तक पूरे जो स्टेप है हमारे वो बारह स्टेप हैं, तो कंप्लीट स्टेप क्लियर करने में इसको बारह घंटे लगने वाले हैं भाई, हाँ या ना? बिल्कुल सर, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो ये यहां पर घंटे की सुई कंप्लीट चक्कर जो लगाएगी वो लगाएगी कितनी देर में? बारह घंटे में। तो ये बारह घंटे में कितना डिग्री चलेगी? बोला सर तीन सौ साठ डिग्री चलेगी। हाँ या ना? ऑफ कोर्स चलेगी। अगर बारह घंटे में तीन सौ साठ डिग्री चल रही है तो मुझे बताइए कि एक घंटे में कितना डिग्री चलेगी? तो आप कहेंगे सर एक घंटे में तीन सौ साठ बटे बारह कर दीजिए, तो आपकी ये सुई जो चलेगी वो चलेगी बारह दूनी चौबीस, बारह तीन छत्तीस, यानी तीस डिग्री आपकी चलेगी। क्लियर हुई बात? चलो इतने महारथी हो आप, आराम से निकाल सकते हो इस वैल्यू को। अगर मैंने कहा एक घंटे में तीस डिग्री चल रही है तो ये एक मिनट में कितना चलेगी? भाई एक बात बताओ मुझे, छोटी सी बात है, इस एक घंटे को दूसरी भाषा में साठ मिनट कह सकते हैं? हाँ या ना? एक घंटे को दूसरी भाषा में साठ मिनट कह सकते हैं? यस सर, ऑफ कोर्स कह सकते हैं। तो मैं ये कह सकता हूं कि भाई ये सुई साठ मिनट में, साठ मिनट में कितना डिग्री चली है? बोला सर साठ मिनट में ये चली है कितना? तीस डिग्री, यानी साठ मिनट में तीस डिग्री, साठ का आधा तीस डिग्री, तो एक मिनट में कितना चलेगी? आधा डिग्री, डेफिनेटली सिंपल बात है। अगर एक मिनट में आधा डिग्री चल रही है, देखो यहां पे हम ऐसी तो करेंगे भाई साठ मिनट में इतना, तो एक मिनट में कितना चलेगी? इसके लिए क्या करेंगे सर? तीस बटे साठ, तीस बटे ये वाले साठ, अब जीरो से जीरो काटेंगे हम लोग, जीरो से जीरो काटेंगे, तीन से एक बार दो बार, एक बटे दो, यानी एक मिनट में सुई कितना चलेगी? एक बटे दो। एक बटे दो को दूसरी भाषा में हम कहते हैं आधा। एक बटे दो को दूसरी भाषा में हम लोग क्या कहते हैं? आधा। आधा मीन्स, आधा का मतलब समझ रहे हो? अगर मैं ये कहूं कि तीस मिनट में कितना डिग्री चलेगी घंटे की सुई, तीस मिनट में, तो आपका आंसर होगा सर पंद्रह डिग्री, क्योंकि घंटे की सुई अपने आप का कितना आधा चलती है, मिनट का आधा चलती है। दस मिनट में पांच डिग्री, पंद्रह मिनट में साढ़े सात डिग्री, बीस मिनट में दस डिग्री, पचास मिनट में पच्चीस डिग्री, जितनी भी मिनट होंगी उसका आधा ये डिग्री चलेगी सुई। हाँ या ना? क्लियर हुआ?
नेक्स्ट, आगे एक और प्रश्न आपके सामने मैं देता हूं सेकंड की सुई से संबंधित। हालांकि सेकंड की सुई का भी बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है यहां पे, ठीक है। देखो यहां पर हम बात करते हैं थर्ड, हम यहां पे बात करते हैं तीसरी सुई सेकंड हैंड की, सेकंड हैंड यानी यानी सेकंड की सुई, सेकंड की सुई। अब ध्यान देना आप लोग सेकंड की सुई की। तो मेरे प्यारे साथियों, एक बड़ा सिंपल सा प्रश्न मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि भाई ये सेकंड की सुई है जो सबसे बड़ी दिखाई दे रही है, ये बड़ी तेज चलती है ना, बहुत तेज, ऐसे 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 करके भागती है। जितनी देर में हम लगभग पलक झपकते हैं ना अपना एक बार, उतनी देर में ये अपना सेकंड की सुई आगे बढ़ती है, यानी हर सेकंड ये एक स्टेप आगे बढ़ती है। और जैसे ही साठ सेकंड हो जाते हैं तो ये कंप्लीट अपना एक चक्कर कर लेती है, यानी एक मिनट में। ऐसा ही होता है नहीं? हाँ या ना? जानते हैं सब लोग। यानी सर ये चक्कर जो लगाती है ना 360 डिग्री का, वो एक मिनट में चक्कर लगाती है पूरा। तो एक मिनट में ये 360 डिग्री का चक्कर लगा लेती है। अगर ये एक मिनट में 360 डिग्री का चक्कर लगा रही है तो एक मिनट को हम ये भी तो कह सकते हैं सर 60 सेकंड, तो ये 60 सेकंड में 360 डिग्री एंगल या 360 डिग्री घूम रही है। तो एक सेकंड में कितना घूमेगी सरकार? एक सेकंड में घूमेगी 360 बटे साठ। तो अब हमने देखा सर यहां पर जीरो से जीरो, छह छह छत्तीस, यानी कि छह डिग्री। तो ये एक सेकंड में जो डिस्टेंस कवर करेगी वो छह डिग्री का डिस्टेंस कवर करेगी, और एक मिनट में डिग्री कवर करेगी तो 360 डिग्री कवर करेगी। ये तीनों आपको याद होने जाने चाहिए तुरंत के तुरंत। आप सीख चुके होंगे, I hope कि इन तीनों पॉइंट्स को आप क्लियर कर चुके होंगे। बिल्कुल आप निश्चिंत रहो, इसको उतारने की जरूरत नहीं है आपको। जो चीज यहां समझ नहीं आए उसको नोट कर लेना कि यार यहां समझ नहीं आई, ये बाद में हम जब क्लास के बाद देखेंगे। नोट कुछ नहीं करना, ध्यान पूरा यहीं रखना है, क्योंकि इसकी एग्जैक्ट जो पीडीएफ ये डिजिटल में मिल रही है ये आपको बाद में मिल जाएगी। तो अपना यहां लिखने में टाइम वेस्ट मत करो, बाद में लिख लेना क्लास के बाद, प्रॉपर वे में आपको ये मिल जाएगी ऐसे की ऐसी शीट, ठीक है। चलो अब आते हैं आगे। आगे हम आए तो हमने देखा मेरे भाई कि हमारे पास तीन प्रश्न हैं। इन तीनों प्रश्नों को बड़े ध्यानपूर्वक आप देखिए, एक बार सेशन को आप लोग शेयर कर दें सभी। आपसे पूछा कि मिनट की सुई घंटे की सुई से कितने गुना तेज चलती है, सेकंड की सुई मिनट की सुई से कितने गुना तेज चलती है, सेकंड की सुई घंटे की सुई से कितने गुना तेज चलती है। यहां से ये तीनों प्रश्न आपको क्रिस्टल क्लियर करने हैं, यहां से ये प्रश्न आपको क्रिस्टल क्लियर करने हैं। तो मेरे दोस्तों, मेरे भाई, मेरे मित्र, आप लोग ध्यान से देखिए इस प्रश्न को, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं यहां पहले प्रश्न की, तो पहले प्रश्न में पता है आपसे क्या पूछ लिया कि मिनट की सुई है ना और घंटे की सुई से कितने गुना तेज चलती है। पहले आपको देखना है कि सुई चलती कौन सी तेज है, घंटे की या सेकंड की। सर सेकंड की तेज चलती है, सेकंड की सुई तेज चलती है, और नहीं सेकंड की नहीं बात कर रहा, ये मिनट की और घंटे की बात कर रहा है। तो मिनट और घंटे में देखो तो मिनट की तेज चलती है घंटे की? सर मिनट की तेज चलती है।
मिनट की तो एक चक्कर पूरा कितनी देर में लगाती है? बोला सर ये तो मिनट की तो एक घंटे में लगा लेती है, लेकिन घंटे की सुई तो भैया बारह घंटे में लगा पाती है। तो यहां ये प्रश्न का आंसर जो होगा वो आप पीछे आओ, यहां हमारे पास दो चीजें हैं, एक मिनट की सुई और एक घंटे की सुई। तो मिनट की सुई ये रही, घंटे की सुई ये रही। अगर घंटे की सुई बारह घंटे में तीन सौ साठ डिग्री चक्कर लगाती है और मिनट की सुई एक घंटे में तीन सौ साठ डिग्री लगाती है, तो कितने गुना तेज है ये? बार ये कोई व्यक्ति एक घंटे में काम कर रहा है, कोई बारह घंटे में, कितने गुना तेज है, कितने गुना तेज है? बोला सर बारह गुना तेज है। तो पहले प्रश्न का जो आंसर आया वो आया बारह गुना तेज है। हाँ या ना? क्लियर हुआ पहला प्रश्न? कितने गुना तेज है? बारह गुना तेज चक्कर लगाती है। दूसरा प्रश्न है, सेकंड की सुई मिनट की सुई से कितने गुना तेज चक्कर लगाती है? सेकंड की सुई मिनट की सुई से कितने गुना तेज चक्कर लगाती है? तो अब यहां ध्यान दीजिए, अब हम फिर से पीछे आएंगे जो हमने अभी सीखा है इतनी देर से। अब यहां मैंने देखा सेकंड की और मिनट की सुई, देखो यहां पर ये मिनट की सुई है, ये सेकंड की सुई है। अब आपने देखा मिनट की सुई तो सर साठ सेकंड साठ मिनट में तीन सौ साठ डिग्री जा रही है, है ना मिनट की सुई, और सेकंड की सुई एक मिनट में तीन सौ साठ डिग्री जा रही है। एक व्यक्ति है जो साठ मिनट में तीन सौ साठ डिग्री जाता है, दूसरा व्यक्ति है एक मिनट में तीन सौ साठ डिग्री जाता है। एक मिनट साठ मिनट, एक मिनट साठ मिनट, कितने गुना तेज है? साठ गुना तेज है। क्या आंसर होगा? साठ गुना तेज है। कितने गुना तेज है? साठ गुना तेज है। हाँ या ना? साठ गुना तेज है, साठ गुना तेज है, है ना? Simple question. आगे नेक्स्ट क्वेश्चन आया आपके सामने, सेकंड की सुई घंटे की सुई से कितने गुना तेज चलती है? सेकंड की सुई घंटे की सुई से कितने गुना तेज चलती है? तो अब हमें जो चेक करना है वो सेकंड की और घंटे की सुई को देखना है। तो हमारे पास देखो सेकंड की सुई ये है, घंटे की सुई ये है। अब इनमें थोड़ा सा कंफ्यूजन हमें क्या क्रिएट हो रहा है, क्रिएट ये हो रहा है कि सर देखो यहां ये आपकी बारह घंटे में तीन सौ साठ डिग्री जा रही है, ये आपकी बारह घंटे में तीन सौ साठ डिग्री जा रही है और ये एक मिनट में तीन सौ साठ डिग्री जा रही है। अगर हमें थोड़ा सा दिमाग है, हल्का सा भी दिमाग है, तो हम एक चीज सोच सकते हैं ना कि सर कोई व्यक्ति है जो घंटे में चल रहा है और कोई व्यक्ति है मिनट में चल रहा है, तो एक वैल्यू मिनट में है, एक घंटे में है, बड़ा मुश्किल हो जाएगा हमारे लिए। लेकिन अगर उस घंटे वाली वैल्यू को भी मिनट में कन्वर्ट कर लें तो हमारे लिए आसान है फिर तो। अगर हम इन बारह घंटों को मिनट में कन्वर्ट कर लें तो हमारे लिए प्रश्न आसान है। आप देखो बारह घंटे को मिनट में कन्वर्ट करोगे आप तो हम क्या कर सकते हैं सर, बारह गुना साठ, तो हमने देखा बारह छिक्के बहत्तर यानी सात सौ बीस मिनट। तो अब आपका जो वैल्यू है ना बारह घंटे की, ब्रेक हो गई थी क्या वीडियो?
एक बार सभी बताएंगे कि ब्रेक हो गई थी, क्लास रुक गई थी क्या हल्की सी? ओके राजपूत साहब, एक बार सभी लोग कंफर्म करा दें, अभी वीडियो क्लास क्लियर चल रही है? ओके है, चलो कोई बात नहीं, हल्का सा कोई टेक्निकल एरर आ गया था, हालांकि मैं जहां तक समझाने का प्रयास कर रहा था वहां तक आप समझे होंगे। देखिए मैंने कहा आपको कि एक व्यक्ति एक मिनट में 360 डिग्री चल रहा है, फिर मैंने इस 12 घंटे को मिनट में कन्वर्ट कर लिया 720 मिनट, तो एक व्यक्ति एक मिनट में चल रहा है, दूसरा 720 मिनट में, तो कितने गुना तेज है? बोला सर 720 गुना तेज है, 720 गुना तेज है, हाँ या ना? बोला इसका आंसर होगा 720 गुना तेज। ये तीनों प्रश्न I hope कि आपको क्रिस्टल क्लियर हो गए हो गए होंगे। ये तीनों प्रश्न आपको क्रिस्टल क्लियर हो गए होंगे। अब हम इसके बाद अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, अगले पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। एक प्रश्न है आपके सामने, बिना देर किए हुए इस प्रश्न का आंसर कीजिएगा। कितना सुंदर प्रश्न है, आप ये चीज भी अभी कर चुके हैं क्लास में। दो बजकर सोलह मिनट से दो बजकर चालीस मिनट तक मिनट की सुई द्वारा तय की गई कोणीय दूरी ज्ञात करें, कोणीय दूरी ज्ञात करें। अब यहां थोड़ा ध्यान दे, दिमाग लगाना है थोड़ा सा। सर हमसे प्रश्न ने क्या पूछा है कि बारह दो बजकर सोलह मिनट से दो चालीस तक मिनट की सुई द्वारा तय की गई कोणीय दूरी ज्ञात करें। अब दिमाग में तुरंत आना चाहिए कि भाई मिनट की सुई एक मिनट में कितना डिग्री चलती है। बोला मिनट की सुई सर एक मिनट में छह डिग्री चलती है, छह डिग्री चलती है, छह डिग्री चलती है, हाँ या ना? बिल्कुल सर। अब यहां एक चीज बताइए, अगर घड़ी में आपका समय होता दो बजकर के सोलह मिनट, तो घंटे की सुई दो सोलह पर यहां लगभग दो बज घंटे की सुई तो लगभग यहां होती, और मिनट की सुई लगभग यहां होती दो सोलह पर, तीन से थोड़ा सा आगे, हाँ या ना? फिर कह रहा है दो बज के चालीस मिनट, तो ये घंटे की सुई है ना वो लगभग यहां आ जाती, या यानी हम ये दोबारा छोटा ही करते हैं थोड़ा सा, ये घंटे की सुई लगभग जो चल करके यहां आ जाती, और ये मिनट की सुई जो है वो चल करके चालीस मिनट हो रहे हैं तो आठ पर पहुंच जाती, यहां हो जाती। तो अब घंटे की सुई से नहीं कुछ भी पूछ रहा वो आपसे, क्या कहां है कहां नहीं है, वो केवल आपसे पूछ रहा है कि जो मिनटों की सुई ने जो डिस्टेंस कवर किया है वो कितना डिस्टेंस कवर किया है, वो कितना डिस्टेंस कवर किया है। तो भैया एक बात बताओ, क्या आप लोग ये नहीं जानते हो कि सर एक स्टेप तीस डिग्री का होता है, एक स्टेप तीस डिग्री का होता है? तो यहां से हमने देखा सर, देखो तीन, तीन दूने छह, तीन तीन नौ, तीन चौक बारह, तीन पंजे पंद्रह, यानी टोटल यहां से तीस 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 जोड़ दिया तो एक सौ पचास डिग्री आएगा आंसर, नहीं आएगा?
150 आएगा नहीं आएगा? कहां से कहां तक जोड़ा है हमने? यहां 8 से लेकर के 3 तक जोड़ा है, तो यहां से यहां तक जो डिस्टेंस कवर हुआ 30, 60, 90, 120, 150, हाँ या ना? बिल्कुल सर 150 डिग्री हमने जोड़ दिया। लेकिन थोड़ी सी सोच हमने और रखनी है कि सर ये जब 16 मिनट हो रहे होते हैं तो क्या सुई 3 पर रहती है? नहीं, 3 से एक स्टेप नीचे, तो हल्का सा स्टेप नीचे यहां रहती है भाई साहब। और यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस होता है वो होता है 6 डिग्री, तो हमने 6 डिग्री ज्यादा काउंट कर लिया, वो 6 डिग्री हमें कम काउंट करना है, तो 6 डिग्री हम इसमें से माइनस कर देंगे, तो 144 डिग्री आपका आंसर आ जाएगा। एक तरीका तो आपका ये है, लेकिन इस तरीके को अप्लाई कभी कभी नहीं करना आपको, क्योंकि गलती कर दोगे हमेशा ऐसा अप्लाई करोगे तो। फिर सर कौन सा तरीका हम अप्लाई करें, मैं बताता हूं आपको। अगर ऐसा कोई भी प्रश्न आए तो आप घंटे की सुई से आपको मतलब नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपसे केवल मिनट की डिस्टेंस पूछा है, मिनट की सुइयों के बीच का, तो घंटे काट दिए। अब यहां इन दोनों का आपको अंतर लेना है, बोला 40 में से आप 16 माइनस कर दो सर, 40 माइनस 16, तो हमारे पास कितना आएगा? 40 में से हम 16 माइनस कर देंगे तो हमारे पास आंसर आएगा 24 मिनट का। अरे भाई इससे भी आसान कोई क्वेश्चन हो सकता है? एक मिनट में हमारी सुई 6 डिग्री चलती है, 24 मिनट में कितना चलेगी? 24 गुणा 6, 24 छिक्के 144 आपका आंसर आएगा। यही करेक्ट आंसर है, एक लाइन का आंसर है और लाइन भी नहीं लिखनी है आपको, पेपर में केवल मार्क भरना है या ऑनलाइन पेपर होगा तो क्लिक करना है बस, और कुछ नहीं करना। आ गया समझ में? जब 24 मिनट का गैप आया, प्रत्येक मिनट में 6 डिग्री, तो 24 छिक्के 144 आंसर आ गया जी। चलिए बहुत बढ़िया, I hope कि एक एक स्टूडेंट को क्लियर हुआ होगा। अगला प्यारा सा प्रश्न ये रहा, 2 घंटे 10 मिनट में मिनट की सुई द्वारा तय की गई कोणीय दूरी ज्ञात करें। कोणीय दूरी ज्ञात करें। एक बार आप सभी लोग सेशन को शेयर कर देंगे जितना हो सके, ज्यादा से ज्यादा संख्या में शेयर कर देंगे सेशन को, ठीक है। चलो अब देखिए मेरे भाई मेरे मित्र, यहां आपसे कह रहा है कि 2 घंटे 10 मिनट में, तो सबसे पहले आपके पास 10 मिनट लिखी हुई है, इनमें तो आप डायरेक्ट निकाल सकते थे कितना डिग्री चलेगी, लेकिन पहले है 2 घंटे, तो घंटे को मिनट में कन्वर्ट कर लो। तो 2 घंटे का मतलब जानते हैं आप सर, अगर मैं कहूं कि 1 घंटे में कितनी मिनट होती हैं तो आप 60 से भाग कर लेंगे, बोला सर 60 मिनट होती है 1 घंटे के अंदर, हाँ या ना? तो अगर मैं ये कहूं कि 2 घंटे में कितनी मिनट होती हैं, 2 गुणा 60, 120 मिनट होती हैं सर। तो मैंने जो आपसे कहा कि 1 घंटे में तो आपकी 60 मिनट, 2 घंटे में आपकी 120 मिनट, लेकिन ये 2 घंटे 10 मिनट हैं, तो 120 मिनट में आप 10 मिनट जोड़ देंगे तो बराबर 130 मिनट आपका आंसर आ गया। अब अगर 130 मिनट में, समझना, अगर आपको 130 मिनट में क्या करना हो?
क्या करना हो, एंगल निकालना हो तो क्या करोगे, एक मिनट में 6 डिग्री, तो 130 डिग्री को 6 से मल्टीप्लाई कर लो, तो तेरह छिक्के अठहत्तर, सात सौ अस्सी डिग्री आपका आंसर आ गया। कितने स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका 780 आंसर आ रहा है, 780 नहीं, 1780 नहीं होगा, 780 डिग्री आंसर होगा। लेकिन आप ध्यान दीजिए, आपसे पूछा क्या है, बोला सर कोणीय दूरी बतानी है। कोणीय दूरी मेरे भाई मैक्सिमम कितनी हो सकती है ये जानते हो आप? मैक्सिमम 360 हो सकती है कोणीय दूरी, एंगुलर डिस्टेंस 360 डिग्री हो सकता है, इससे ज्यादा नहीं हो सकता। कहीं आप दिमाग लगाते रहो सर इससे भी ज्यादा हो जाएगा, नहीं होगा भाई इससे ज्यादा। तो अब ये 780 अगर आंसर दे रखा है तो ये गलत आंसर है। फिर कितना होगा, आप एंगुलर डिस्टेंस होता है यहां से, देखो ये यहां से यहां तक आया कितना, 360, एक बार स्टेप क्लियर किया 360, तो इसमें से आप 360 माइनस कर दें, फिर आप चक्कर लगाइए, फिर चक्कर लगाइए, फिर 360 डिग्री, फिर 360 माइनस कर दें, यानी आपने देखा 36 36 कितने हो गए भाई, 72। यानी टोटल जब हम दो बार मूव कर रहे हैं आपस में तो 720 डिग्री हमने माइनस कर दिया, तो हमारे पास केवल 60 डिग्री बचा। ये हमारा आंसर है, ना कि हमारा 780। तो ये करेक्ट आंसर होगा भाई, ये करेक्ट आंसर होगा हमारा। अब मुझे एक बात बताइए, आपको ये क्लियर हुआ या नहीं हुआ? मैंने कहा 780 डिग्री तो केवल आपसे पूछा जाएगा ना कि 2 घंटे 10 मिनट में मिनट की सुई द्वारा तय की गई दूरी कितनी है, नॉट कोणीय दूरी, नॉट एंगुलर डिस्टेंस, केवल दूरी, तब आपका आंसर 780 होगा। लेकिन अगर कोणीय दूरी पूछी है तो 60 डिग्री आंसर होगा। बताइए क्लियर हुआ नहीं हुआ? क्लियर हुआ या नहीं हुआ? क्लियर हुआ या नहीं हुआ? ओके की रिपोर्ट है। चलो अच्छा, अब हम यहां से आगे बढ़ें, एक चीज और समझ लेते हैं पीछे आकर के थोड़ा सा, कि सर इस टॉपिक को हम कर तो रहे हैं, लेकिन कितने टाइप हम इस टॉपिक के अंदर पढ़ेंगे, पहले ये भी कंफर्म कर लें। शुरुआत में नहीं कर पाए लेकिन यहां कर लेते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होगी। सबसे पहला टाइप जो हम अभी कवर कर रहे हैं वो हमारा टॉपिक है एंगुलर डिस्टेंस। एंगुलर डिस्टेंस यानी कोणीय दूरी, कोणीय दूरी। अभी फिलहाल हम पहले टॉपिक को ही समझ रहे हैं। जैसे ही हमारा पहला टॉपिक कंप्लीट होगा, दूसरा हम लोग समय से यानी टाइम से, टाइम को हिंदी में समय कह, समय कहते हैं, समय, समय से हम एंगल निकालना सीखेंगे। एंगल मींस कोण, एंगल मींस कोण। और जैसे ही हमारा ये दूसरा टाइप क्लियर होगा, थर्ड नंबर पे हम किसी भी एंगल से, कोई एंगल दे रखा होगा मतलब हमारे पास कोण होगा, उस कोण से हम क्या निकालेंगे, टाइम निकालेंगे, यानी कि समय निकालेंगे, समय।
क्लियर है? समय निकालेंगे। ओके, अब जब जैसे हम थर्ड टाइप कंप्लीट करेंगे, फोर्थ टाइप हमारा आएगा mirror clock. Mirror clock, mirror clock का मतलब जानते हैं आप? दर्पण घड़ी। दर्पण मतलब जानते हो शीशा, दर्पण घड़ी। और नेक्स्ट टाइप इसे कंप्लीट करते ही पांचवा टाइप हमारा होगा जिसमें हम लोग करेंगे वाटर इमेज घड़ी, water image, water image clock, यानी जल प्रतिबिंब घड़ी, जल प्रतिबिंब घड़ी। ठीक है, जैसे ही आपका जल प्रतिबिंब कंप्लीट होगा, छठा और लास्ट टाइप होगा हमारा एरर क्लॉक, एरर क्लॉक यानी घड़ी, खराब घड़ी या त्रुटि घड़ी में, खराब घड़ी। ये इतने टाइप हम लोगों को इस क्लास में कवर करने हैं और यही टाइप होते हैं, कोई नेक्स्ट टाइप होता नहीं है कि सर कोई और भी टाइप होता होगा, नहीं भाई कोई टाइप नहीं होता। ये टाइप चल रहा है सीक्वेंस में, सारे टाइप इस क्लास में कवर करने हैं, सारे के सारे टाइप। ठीक है, वादा करिए जितने स्टूडेंट हैं लगातार बने रहेंगे, जितने लोग बने रहेंगे ना ज्यादा से ज्यादा <clears throat> उतना ही मोटिवेशन आएगा, उतना ही ज्यादा जोश के साथ मैं पढ़ा पाऊंगा मेरे भाई। ठीक है, चलो नेक्स्ट, हमने देखा ये समझ चुके हैं हम लोग, यहां ये भी क्लियर कर लिया, ये भी क्लियर कर लिया। अगला प्रश्न देखो बड़ा सुंदर है आपके सामने। अभी ये घंटे की सुई के बारे में चर्चा कर रहा है, समझ रहे हो, घंटे की सुई के बारे में कह रहा है सुबह नौ बजकर अट्ठाईस मिनट से दो बीस तक, दोपहर तक, दोपहर का मतलब पीएम तक घंटे की सुई द्वारा तय की गई कोणीय दूरी ज्ञात करें। अभी तक हम ना पिछले क्वेश्चन के अंदर वो केवल सेकंड मिनट की सुई के द्वारा जो है वो चेक कर रहे थे कि मिनट की सुई के द्वारा कोणीय दूरी कितनी बनेगी, लेकिन अब हम घंटे की सुई के द्वारा बात कर रहे हैं। अब सर एक बात बताओ, थोड़ा समझना ध्यान से, बहुत एक्सप्लेन करके चीजें समझाऊंगा मैं आपको, ठीक है। स्लो एंड फास्ट होता है। अरे र, आ, क्या नाम है आपका? सुग्रीव कुमार, नाम बड़ा सुंदर है आपका सुग्रीव जी। आप कह रहे हैं ना कि सब स्लो एंड फास्ट भी होता है, वो एरर क्लॉक के अंदर ही आता है, क्योंकि घड़ी में जब त्रुटि होगी तो इसका मतलब है घड़ी या तो धीरे होगी या तेज होगी या बंद हो गई होगी। तीन टाइप होते हैं, इनको बाद में चल के समझेंगे, आप निश्चिंत रहें। जैसे मैं पढ़ा रहा हूं वैसे पढ़ते रहें। मैं कह रहा हूं ना कोई टाइप आपका छूटने वाला ही नहीं है, लेकिन विश्वास करके पढ़िए। अब आओ आगे, तो मैं कह रहा हूं कि सुबह नौ अट्ठाईस से दो बीस तक घंटे की सुई द्वारा तय की गई कोणीय दूरी याद करें। तो जब हम मिनट की सुई के बारे में बात कर रहे थे तो हम घंटे की सुई को यूज नहीं कर रहे थे, लेकिन जब हम घंटे की सुई के बारे में चर्चा करेंगे तो क्या मिनट की सुई को इंक्लूड करेंगे? यस सर, ऑफ कोर्स करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि हम लोग जानते हैं कि घंटे की सुई जो होती है ना मेरे भाई, उस घंटे की सुई को आप साठ मिनट में चलाओगे तो तीस डिग्री चलेगी, लेकिन अगर बासठ मिनट में चलाओगे ना तो इकतीस डिग्री चलेगी। तो मिनट की सुई से भी मतलब होगा घंटे की सुई का। तो अब ध्यान दीजिए, घंटे की सुई एक मिनट में कितना चलती है? बोला सर आधा चलती है, एक बटे दो डिग्री।
साठ मिनट में कितना चलती है? बोला सर साठ मिनट में चलती है तीस डिग्री। ये तो आपको आता ही होगा, मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है, ये तो यहां से मिटा दूं, जरूरत नहीं है इसकी। अब देखो यहां जरूरत का काम क्या है, बोला सुबह के नौ अट्ठाईस यानी कि नौ अट्ठाईस, नौ अट्ठाईस ए एम, ए एम से लेकर के दो बीस पी एम, इस बीच घंटे की सुई द्वारा तय की गई कोणीय डिस्टेंस या कोणीय दूरी बतानी है। अब एक बात बताना मुझे, ये सारी चीजें भूल जाओ, एक चीज बताना कि अगर मैं ये बता दूं कि यहां से यहां तक के बीच में इतना समय है, इतने मिनट हैं, तो आप मल्टीप्लाई करके डायरेक्ट आंसर निकाल देंगे, कोई दिक्कत ही नहीं होने वाली। हाँ या ना? बिल्कुल सर, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो यहां नौ अट्ठाईस से लेकर के दो बीस तक टाइम इंटरवल निकालना बड़ा मुश्किल है। बड़ा मुश्किल क्या है, थोड़ा मुश्किल है। लेकिन अगर यही समय नौ अट्ठाईस से लेकर सुबह के दो अट्ठाईस तक होता तो हमारे लिए बड़ा ही आसान होता मेरे भाई। कितना आसान होता? दो से तीन, तीन से चार, चार से पांच, पांच से छह, नहीं देखो दोबारा से, नौ से दस, दस से ग्यारह, सुबह नौ अट्ठाईस से दो बजे तक, ठीक है। देखो नौ से दस, दस से ग्यारह, ग्यारह से बारह, बारह से एक, एक से दो, कितने घंटे हो गए? बोला सर हमारे पास यहां पर डिस्टेंस निकल के आया पांच घंटे का। हाँ या ना? पांच घंटे का निकल के आया। कितने स्टूडेंट समझ गए कि पांच घंटे का निकल के आया, हाँ या ना? भाई अगर मैं कहूं कि नौ अट्ठाईस से दो अट्ठाईस तक कितने घंटे हो गए? बोला सर पांच घंटे हो गए। पांच घंटे, एक घंटे में कितना डिग्री चलती है घंटे की सुई? एक मिनट में, एक मिनट में होते हैं साठ, एक घंटे, एक घंटे में, ये घंटे हैं, एक घंटे में चलती है तीस डिग्री। तो अगर मैं कहूं पांच घंटे में कितना चलेगी, तो पांच गुणा तीस, तो पांच तीन पंद्रह, एक सौ पचास डिग्री। तो आपका आंसर क्या आ गया सर? एक सौ पचास डिग्री का कोण बनाएगी। क्लियर है? लेकिन अब थोड़ा ध्यान दीजिए सर, एक सौ पचास डिग्री क्या करेक्ट आंसर है? दिमाग पे जोर लगाओ, ये एक सौ पचास सही है? बिल्कुल भी सही नहीं है। क्यों? क्योंकि आपने सर समय जो लिया है ना, वो देखो कितना एक्स्ट्रा ले लिया है आपने, आठ मिनट तो एक्स्ट्रा लिए हैं, तो ये आठ मिनट आपको इसमें से कम करने पड़ेंगे। और आठ मिनट में घंटे की सुई कितना चलेगी भाई? एक मिनट में आधा चलती है, तो आठ मिनट में कितना चलेगी? चार डिग्री चलेगी सर, हाँ या ना? तो इसमें से चार डिग्री आप माइनस कर दें तो आपका आंसर आएगा एक सौ छियालीस डिग्री। यही करेक्ट आंसर है। तो आपको इतना समय नहीं लगाना है क्वेश्चन को करने के लिए, एक लाइन का भी क्वेश्चन नहीं है, डायरेक्ट आपने देखा <clears throat> सर नौ अट्ठाईस से दो अट्ठाईस तक कितना इंटरवल रहा? बोला सर पांच घंटे, पांच तीन पंद्रह, एक सौ पचास डिग्री विदाउट पेन पेपर। अब सर हमने वहां पे आठ मिनट ज्यादा मान लिए थे, तो आठ मिनट में घंटे की सुई चार डिग्री ज्यादा चली, तो एक सौ पचास माइनस चार कितने हो गए? एक सौ छियालीस डिग्री। आंसर आ गया बिना पेन के, बिना पेपर के। ठीक है, बस ऐसे ही आपको भी करना है, रेगुलर आपकी स्पीड बन जाएगी जब आप हमारे तरीके से पढ़ेंगे तो आगे। ठीक है, अपने आप को आप।
अपने आप को कुछ समय के लिए बिल्कुल अकेला, अपने आप को अकेला छोड़ दो, ठीक है। अकेला मतलब आप सोचिए कि आप अपने आप को बहुत इज्जतदार समझते हैं, कॉलर ऊपर खड़े करके चलते हैं, अपने आप को समझते हो कि पता नहीं हम क्या हैं, तो आप रियलिटी में कुछ नहीं हो। लोग दिन रात मेहनत कर रहे हैं, पता नहीं कहां कहां पहुंच जाते हैं। तो आप खुद इतनी मेहनत कीजिए, अपने आप पे इतना वर्क कीजिए, इतना अपने आप को जो है आ, सफल बनाने की कोशिश कीजिए कि लोग आपके समय को लेने के लिए तरसें कि मुझे उससे मुलाकात करनी है, समय कब मिलेगा। इतनी कोशिश करो। ये कोशिश कब कर सकते हो आप? जब एकांत में आप मेहनत करोगे, एकाग्रत तरीका से, ठीक है। लगातार कहीं बैठे हो, ध्यान कहीं और है, पढ़ रहे हो, नहीं हो पाएगा भाई कुछ भी। अपने कमरे में अंदर बैठ जाओ और जब तक पढ़ाई करो, जब तक पढ़ाई करो, जब तक कहीं सफल ना हो जाओ, कामयाब ना हो जाओ, ठीक है। हम आपके साथ हैं दिन रात, आप लगातार इसी उपलक्ष्य में मेहनत कीजिए कि हमें कुछ करके दिखाना है, ठीक है ना। देखो अब अगला प्रश्न आपके सामने है कि रात 10:36 से सुबह के 2:42 तक घंटे की सुई द्वारा तय की गई कोणीय दूरी ज्ञात करें। तो क्या आप कोणीय दूरी ज्ञात कर सकते हैं इसके अंदर? यस सर, ऑफ कोर्स कर सकते हैं, डेफिनेटली कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? राम राम भाई सभी को। तो देखो ये समय है दस बज के छत्तीस minute PM to two two forty two two forty two A M, ये समय है। हाँ या ना? बोला सर सिंपल क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन टाइम इंटरवल उतना नहीं निकालना आपको। आपको जो टाइम इंटरवल निकालना है वो 10:36 रात से लेकर के सुबह के 2:36 तक का टाइम इंटरवल निकालना है। हमारे लिए बड़ा आसान हो जाएगा, हमारे लिए बहुत आसान हो जाएगा। कैसे होगा सर आसान? अब क्या करना चाहिए हमें, सोचो क्या करना चाहिए हमें? कुछ नहीं करना चाहिए सर, यहां से यहां तक टाइम देखना है। बोला 10 से 11, 11 से 12, 12 से 1, 1 से 2, कितने घंटे हो गए भाई? 4 घंटे हो गए हमारे पास। यहां से यहां तक निकल के आए हमारे पास 4 घंटे। बोला सर 4 घंटे में घंटे की सुई कितना चलेगी? भाई 1 घंटे में 30 डिग्री चलती है, तो 4 तीन बारह है, यानी हमारा आ गया 120 डिग्री आंसर। लेकिन क्या ये आंसर सही है 120 डिग्री? नहीं, सही नहीं है। क्यों? क्योंकि हमने क्या किया यहां पर, ये हमने कितने मिनट कम माना? 6 मिनट कम माना है, 6 मिनट कम माना है। पहले क्या कर रहे थे हमने 6 मिनट ज्यादा मान लिया था भाई, यहां 6 मिनट कम माना है। तो अब ये 6 मिनट में कितना डिग्री चलती है? 3 डिग्री। तो 3 डिग्री प्लस करना पड़ेगा, हाँ या ना? तो 120 में 3 डिग्री प्लस कर दो, 123 डिग्री हमारा आंसर आएगा। भाई साहब जो स्टूडेंट 117 डिग्री आंसर कर रहे हैं ना, वो थोड़ा ध्यान दीजिए, 117 कैसे हो जाएगा? पहले क्वेश्चन के अंदर 236 यहां था तो जो 242 यहां था। पहले हम ज्यादा चल चुके थे, अब हम कम चले हैं, हमें ज्यादा चलना है। ज्यादा चलना है तो प्लस करना पड़ेगा, कम चलना है तो माइनस करना पड़ेगा। इस बात पर ध्यान क्यों नहीं दे रहे हो आप? ठीक है, I hope कि आपको यह प्रश्न क्लियर हुआ होगा। समझ में आया नहीं आया? अगर समझ में आया है तो जल्दी से बताओ यस।
चलिए <clears throat> अगला प्यारा सा प्रश्न देखिए दोस्तों। देखो यहां पर to find angle between minute hand and hour hand, यानी मिनट और घंटे की सुई के बीच कोण ज्ञात करना पड़े हमें, तो हम कैसे कर सकते हैं। ये आपके सामने है, नया टाइप है, दूसरा टाइप है, यानी समय से एंगल निकालना। पहला टाइप कंप्लीट हो गया, एंगुलर डिस्टेंस एंगल निकालना हमने सीख लिया है, ठीक है। Study point with Ankit sir, एक क्वेश्चन और क्वेश्चन वोश्चन कुछ नहीं लेंगे आपके हम यहाँ पर, ठीक है। आराम से जो पढ़ा रहे हैं उसको पढ़ो। ये Marathon या Master Class है, इसमें आप लोगों के कोई क्वेश्चन नहीं है, हमारे हैं। डेली हम आपकी सुनते हैं, आप हमारी आज सुनिए प्लीज, ठीक है। यकीन मानिए आपके एग्जाम में ये बहुत काम की चीज होगी, ठीक है। देखो ये कह रहा है आपसे कि भाई छह बज के पंद्रह मिनट पे मिनट और घंटे की सुई के बीच में कितने डिग्री का एंगल बनेगा, या नौ तीस, दस चालीस, तीन तीस। पहले मैं आप लोगों को एक कॉन्सेप्ट से बताऊंगा, then उसके बाद मैं आपको ट्रिक से बताऊंगा। तो पहला काम क्या है, कॉन्सेप्ट सीखना। अगर मेरे भाई जैसे हमारी घड़ी में मान लो छह बजे होते घड़ी के अंदर, तो छह बजे पता है हम क्या करते हैं? बोला छह घड़ी में सर कुछ इस प्रकार से बजे होते हैं। देखो यहाँ ये सुई यहाँ पर है और छह बजे ये वाली सुई यहाँ पर है। ऐसे ही होता है नहीं होता है, ये बताओ जरा। जब छह बजे का समय होता है, घंटे की सुई इधर, मिनट की सुई इधर, ऐसा ही होता है? बोला सर बिल्कुल होता है। लेकिन वो ये कह रहा है कि यहां नहीं सर, वो सुई यहां से हट करके कितने पर आ गई, पंद्रह मिनट हो चुकी है, यहां आ चुकी है, यहां यहां। अब कह रहा है कि इन दोनों के बीच कितने डिग्री का एंगल होगा, इन दोनों के बीच कितने डिग्री का एंगल होगा। तो कोई दिक्कत है किसी को? बोला सर आराम से निकल जाएगा। बोला तीस, साठ, नब्बे, कितने डिग्री का हो गया? बोला सर नब्बे डिग्री का हो गया। यही हमारा आंसर है। किस किस का नब्बे डिग्री आ रहा है बताओ? जिनका भी नब्बे डिग्री आ रहा है गलत आ रहा है। क्यों आ रहा है गलत? आप लोग एक बात बताइए कि मेरे भाई ये जो घंटे की सुई है, अगर ये छह बजे छह पर थी तो पंद्रह मिनट में थोड़ा बहुत आगे नहीं बढ़ेगी? पंद्रह मिनट में ये थोड़ा सा आगे बढ़ जाएगी। घंटे की सुई कितना आगे बढ़ जाएगी? घंटे की सुई एक मिनट में आधा डिग्री चलती है। अब यहां से यहां तक मिनट की सुई पंद्रह मिनट तक चली है, तो पंद्रह मिनट का आधा साढ़े सात डिग्री, तो घंटे की सुई साढ़े सात डिग्री आगे हो चुकी होगी, सेवन पॉइंट फाइव। तो जब मैं नब्बे में सेवन पॉइंट फाइव या सात पॉइंट पांच जोड़ूंगा तो मेरा आंसर आएगा नाइन्टी सेवन पॉइंट फाइव। हाँ या ना? ये हमारा आंसर है। ये होता है कॉन्सेप्ट, और अभी हम कॉन्सेप्ट पर ध्यान दे रहे हैं। ट्रिक हम सीखेंगे, ऐसी ट्रिक ना जाने कैसी ट्रिक, क्योंकि जब हमने लिखा है कि यूट्यूब के इतिहास में पहली बार ऐसी ट्रिक, तो पहली बार ही ऐसी ट्रिक है। बता देना आप, किसी ने बताई हो तो। ये कोई ट्रिक नहीं बताई अभी मैंने, आप सोचो इसी को ट्रिक बता रहे हो सर, नहीं, ये कॉन्सेप्ट है, सब बताते हैं, दुनिया बताती है, और हमने भी कहीं से खोजी नहीं है, सब बताते हैं, लेकिन पेड बैच में बताते हैं, यूट्यूब पर कोई नहीं बताएगा। अब देखो नौ बजकर के तीस मिनट का समय है।
अब जैसे नौ बज के तीस मिनट का समय है तो नौ बजे सुई यहां होती है और तीस मिनट होते हैं तो सुई यहां होती है। तो अब मुझे बताओ भाई, यहां से यहां तक जो डिस्टेंस है वो कितना है? बोला सर तीस तीस तीस, यानी कि नब्बे डिग्री हो गया आपका, हाँ या ना? बोला नब्बे डिग्री है सर। लेकिन एक बात बताओ दोस्त, अगर ये नब्बे डिग्री है तो यहां से यहां तक जब बारह से छह तक मिनट की सुई चली होगी तो क्या ये नौ पे अटकी रहेगी? नहीं सर, ये आगे चली गई होगी। कितना आगे चली गई होगी भाई? मिनट की सुई से कितना दूर चली गई होगी? बोला सर ये तीस मिनट तक दूर चली है, तीस का आधा पंद्रह डिग्री, तो पंद्रह मिनट इसमें ऐड कर देंगे। तो पंद्रह मिनट ऐड करें तो पांच, नौ और एक दस, एक सौ पांच डिग्री का एंगल ये बनाएंगे, एक सौ पांच डिग्री का एंगल ये बनाएंगे। आगे तीसरा प्रश्न है दस बजकर के चालीस मिनट। जब घड़ी के अंदर दस बजकर के चालीस मिनट होते हैं तो एक सुई तो दस पे होगी, ठीक है, और आठ पंजे चालीस, चालीस पे ये सुई मिनट की यहां रहेगी। तो अब इस बीच आप बताइए कितने डिग्री का एंगल होगा ये? बोला सर तीस और तीस साठ डिग्री का कोण होगा, साठ डिग्री का मान लिया। लेकिन क्या ये जो घंटे की सुई है यहीं रुकी रहेगी? ये चालीस मिनट में आगे नहीं जाएगी, ये चालीस मिनट में जाएगी आगे। और कितना आगे हो जाएगी मिनट की सुई से भाई? चालीस मिनट का आधा बीस, तो बीस डिग्री आगे चली जाएगी। साठ और बीस कितने हो गए? ये अस्सी डिग्री का कोण बनाएगी। ये बात आपको क्रिस्टल क्लियर हो गई होगी। अगर ये तीनों पॉइंट समझ में आए तो अब इस प्रश्न का आंसर कीजिए, इस प्रश्न का आंसर कीजिए, क्या आएगा? तो मेरे दोस्त इस प्रश्न का आंसर क्या होगा? जब आपकी घड़ी में तीन बजकर के तीस मिनट हो रहे होते हैं तो यहां पर जो एंगल होता है ये वाला एंगल होता है। एक बात बताइए ये कितने डिग्री का कोण है? बोला सर तीस तीस तीस, नब्बे डिग्री का कोण है, नब्बे डिग्री, नब्बे डिग्री। ओके, हाँ या ना? हाँ या ना? बोला बिल्कुल सर। लेकिन एक बात बताओ, ये घंटे की सुई क्या यहीं रुकी रहेगी मेरे भाई? थोड़ा बहुत आगे नहीं आएगी? यहां से ये सुई चलते चलते थोड़ा सा आगे आ जाएगी। यहां कितना आगे आ जाएगी? देखो मिनट की सुई के नजदीक आ रही है, कितना नजदीक आ रही है? बोला सर तीस मिनट, तीस का आधा, तीस का आधा सर पंद्रह। तो अब आपको समझ में ये नहीं आ रहा कि सर पंद्रह जोड़ें या घटाएं, जोड़ें या घटाएं। तो मेरे भाई यहां पर प्रत्येक सुई देखो मिनट की सुई से आगे जा रही थी। जैसे मिनट की सुई यहां है तो ये पहले देखो नजदीक थी, अब दूर हो गई। पहले मिनट की सुई नजदीक थी, अब दूर हो गई। पहले मिनट की सुई नजदीक थी, अब दूर हो गई। अब यहां लेकिन देखो मिनट की सुई ये है, घंटे की ये है, तो घंटे की सुई मिनट की सुई के नजदीक आ रही है, नजदीक आ रही है, छोटा कोण बनाएगी, बड़ा कैसे बना देगी भाई? कोण छोटा ही बनाएगी। छोटा कोण बनाएगी तो माइनस होगा ये पंद्रह, और पंद्रह माइनस करेंगे नब्बे में से तो पिचहत्तर डिग्री का कोण होगा। ये बात आपको क्लियर हुई या नहीं हुई? हाँ या ना? ये चारों प्रश्न क्लियर हुए। हालांकि आप ऐसे भी क्वेश्चन को निकाल सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन अगर प्रश्न आपका आ जाए कैसे, थोड़ा सा tough, tough in the sense कि आपका समय आ जाए नौ बज के सोलह मिनट, सत्रह मिनट, अठारह मिनट, उन्नीस मिनट, बीस मिनट, ये तरीका आपका काम करेगा ही नहीं। करेगा तो दिमाग को पूरा हिला के रख देगा। तो हमें कुछ नहीं, ऐसे दिमाग नहीं लगाना इतना। इसकी ट्रिक निकालना सीख लेते हैं, जो ट्रिक आपकी हर जगह काम करे, हर जगह काम करे। देखो आगे आते हैं, ये आपकी ट्रिक है भाई साहब, ये आपकी ट्रिक है। इस जो ऊपर बात लिखी हुई है इसको ध्यान से पढ़ लो, ठीक है।
इसको पढ़ लो ध्यान से, ट्रिक है ये आपकी। कैसे? पहली लाइन में आपसे कहा गया है ट्रिक नंबर वन, और ये ट्रिक आपकी टू, ट्रिक नंबर टू, दोनों ट्रिक है। यदि घंटे और मिनट की सुई के बीच का अंतर पॉजिटिव है, यदि घंटे और मिनट की सुई के बीच का अंतर पॉजिटिव है तो दिए गए मिनटों का आधा जोड़कर उत्तर निकाला जाता है। दूसरा, यदि घंटे और मिनट की सुई के बीच का अंतर नेगेटिव है तो दिए गए मिनटों का आधा घटाकर उत्तर दिया जाता है। ठीक है, अब यानी ये सर क्या लिखा हुआ है, कुछ समझ में नहीं आ रहा, कुछ पल्ले नहीं पड़ रहा है। देखो आपको क्या करना है भाई, एक बात बताओ, जब छह बज रहे होते हैं घड़ी के अंदर तो घंटे की सुई किस पे होती है? ये आप सब जानते हैं, ये घंटे की सुई होती है, ये मिनट की सुई होती है। अब घंटे की सुई में जब छह बज रहे होते हैं तो सुई सर छह पर रहती है, और जब पंद्रह मिनट हो रहे होते हैं तो कितने पर रहती है सर? हम सब जानते हैं तीन पे रहती है। तो अगर छह में से तीन माइनस कर दिया जाए, छह में से तीन माइनस कर दिया जाए तो आंसर क्या आएगा भाई? तीन आएगा, यानी तीन घंटे का अंतर, तीन घंटे का अंतर। अब आप लोग ध्यान दीजिए, एक घंटे में कितना डिग्री चलती है घंटे की सुई? बोला तीस डिग्री। तो तीन घंटे में कितना चलेगी? बोला सर तीन का मल्टीप्लाई तीस से कर लो, तो हमने मल्टीप्लाई किया तीन तीन नौ, यानी कि नब्बे डिग्री आपका आंसर आ गया। लेकिन मैंने एक बात और बताई आपको, ये कह रहा है यदि घंटे और मिनट की सुई के बीच का अंतर पॉजिटिव है, तो आप देखना ये घंटे की सुई है, ये मिनट की सुई है, दोनों के बीच का जो अंतर आ रहा है पॉजिटिव है या नेगेटिव है? आप बताइए जल्दी से, पॉजिटिव है या नेगेटिव? अरे सर पॉजिटिव है। क्यों? क्योंकि जब छह में से तीन माइनस करेंगे तो पॉजिटिव ही आएगा। तो फिर क्या करना है, मिनट का आधा जोड़ देना है, पंद्रह का आधा साढ़े सात, सात पॉइंट पांच जोड़ देना है, तो सतानवे पॉइंट पांच आपका आंसर आ गया। ये ट्रिक है हमारी, आ गई समझ में? I hope कि ये ट्रिक जो है ना वो बहुत खतरनाक है, घड़ी वड़ी बनाने की जरूरत नहीं है, आप वहां जाकर चार्ट बना दो पूरा, नहीं कोई जरूरत नहीं है। देखो यहां भी काम करेगी, दस बजे सुई दस पर रहती है, मिनट की सुई छह पर रहती है, दस में से छह माइनस करेंगे चार, चार का मल्टीप्लाई तीस में करेंगे चार तीन बारह, नहीं एक मिनट, दस तीस, दस तीस, ठीक है, तो दस और छह का अंतर देखा तो हमने आया कितना चार, चार तीन बारह यानी एक सौ बीस डिग्री, एक सौ बीस डिग्री। अच्छा ये मिनट का अंतर जो घंटे और मिनट की सुई के बीच का अंतर क्या है, पॉजिटिव है, तो मिनट का आधा क्या कर देंगे, जोड़ देंगे पंद्रह, इसमें जोड़ दो तो कितना आंसर आएगा पांच तीन एक सौ पैंतीस डिग्री। कितना आएगा एक सौ पैंतीस डिग्री, ये आपका आंसर होगा। आ गया समझ में? चलो नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, पांच बजकर दस मिनट, सुई पांच पर रहेगी, दस मिनट हो रहे होंगे तो पांच दूनी दस, दो पे रहेगी, दोनों का अंतर देखा तीन, तीन का मल्टीप्लाई तीस में कर दिया, तीन तीन नौ, नब्बे डिग्री। अब एक बात का ध्यान दीजिए कि सर ये अंतर पॉजिटिव है नेगेटिव, बोला सर पॉजिटिव है, तो मिनट का आधा जोड़ दीजिए, पांच जोड़ दिया तो पिचानवे डिग्री आंसर आ गया। ठीक, यहां तक आपको समझ में आ रहा है, एक सौ पैंतीस डिग्री, पिचानवे डिग्री और ये सतानवे पॉइंट पांच डिग्री। ठीक है, अब नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन इस तरह का, देखो तीन बजे सुई तीन पर रहती है, छह बज, तीस मिनट हो रहे होंगे तो छह पे। अब ध्यान देना भाई, तीन में से माइनस के छह कर रहे हैं।
तीन में से माइनस के छह कर रहे हैं, तो इस सिचुएशन में आपकी जो वैल्यू आएगी वो नेगेटिव आएगी। तो हमने तीन में से तीन छह माइनस किए तो माइनस के तीन आ रहे हैं। कितना? माइनस के तीन आ रहे हैं, हाँ या ना? माइनस के तीन आ रहे हैं। माइनस के तीन आए तो तीन का मल्टीप्लाई तीस में करना ही होता है हर हमेशा, तो तीन तीन और नब्बे डिग्री। अब अगर ये नेगेटिव आया, मिनट और घंटे की सुई के बीच का अंतर नेगेटिव है, तो मिनट का आधा जोड़ करके आंसर करेंगे या घटा करके? बोला सर घटा करके आंसर करेंगे, पंद्रह घटा दो, सेवन फाइव आपका आंसर आ जाएगा। ये करेक्ट आंसर है, ये आपकी ट्रिक है, इसको नोट कर लो, और नोट ना भी करोगे तो पीडीएफ मिलेगी, आप चिंता ना करें बिल्कुल भी, ठीक है। क्लियर हुआ? तीस को मल्टीप्लाई क्यों किया, तीस को मल्टीप्लाई क्यों किया मेरे भाई अंकित, इसको नोट कर लो, फिर मैं बताता हूं क्यों मल्टीप्लाई किया मैंने तीस का, क्यों मल्टीप्लाई करा मैंने तीस का। देखो जब आपसे ये ये घड़ी है एक मैंने बना दी है, सिंपल यही समझना। वो कह रहा था कि मिनट के है ना, जैसे आप देखिए यहां से यहां तक घंटे की सुई अगर चलती है तो देखो तीस, एक स्टेप में कितने डिग्री चलती है, एक स्टेप में घंटे की सुई तीस डिग्री, तो तीस डिग्री यहां, तीस डिग्री यहां, तीस डिग्री यहां, प्रत्येक स्टेप में तीस डिग्री चलेगी। और जब हम अंतर डायरेक्ट कह दें कि भाई तीन स्टेप का अंतर है, तो आप डायरेक्ट नब्बे डिग्री नहीं कह सकते, या फिर आपके पास मैं डायरेक्ट ये कह दूं आपसे एक स्टेप, दो स्टेप, तीन स्टेप, तो तीन का मल्टीप्लाई तीस में कर देंगे तो भी नब्बे डिग्री कह सकते हैं। तो इसलिए मैं तीस डिग्री का मतलब है कि घंटे की सुई एक घंटे में तीस डिग्री चलती है। अगर क्लास आपने शुरू से देखी होती तो डेफिनेटली आपको पता होता। तो कोई बात नहीं है, जो बीच में जुड़ रहे हैं वो लास्ट में शुरू से देखना क्लास को बाद में, ठीक है, तो और अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। अब यहां पर प्रश्न है कुछ आपके सामने इस प्रकार के, इन प्रश्नों के आपको आंसर करने हैं, जरा देखिए जल्दी से, और सभी लोग आंसर करने का प्रयास करेंगे, सभी लोग आंसर करने का प्रयास करेंगे। बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है ये। बोला छह बज के पंद्रह मिनट, छह बज के सोलह मिनट, छह बज के सत्रह मिनट, छह अठारह, छह उन्नीस, छह बीस। बताओ भाई, करो भाई फटाफट जल्दी से करो। देखो मैं समझाता हूं, मैंने पता है क्या किया था यहां पर। बोला सर छह बजे सुई छह पर रहती है, ये तो हम लोग जानते ही हैं। पंद्रह मिनट हो रहे होते हैं तीन पर सुई होती है। अच्छा ये कैसे पता लगा हमें कि पंद्रह मिनट हो रहे हैं तो तीन पे सुई है? हमने यहाँ पांच में पांच से भाग कर दिया था, इसमें पांच से भाग कर दिया था, हाँ या ना? बोला सर बिल्कुल ठीक कह रहे हो। तो जब हमें पता लगा पांच तीन पंद्रह, तीन पर सुई होती है, दोनों का अंतर देखा तो तीन आया, वो भी पॉजिटिव अंतर आया। अगर पॉजिटिव अंतर आया है तो तीन का मल्टीप्लाई तीस में हमेशा करना ही होता है, तो कितना हो गया? बोला सर नब्बे डिग्री हो गया। यहां तक तो पता है, यहां तक क्यों बता रहे हो? मिनट का आधा जोड़ देंगे, मिनट का आधा सात पॉइंट पांच हो गया, तो हमारे पास सतानवे दशमलव पांच इसका आंसर आ गया। तो पहला क्वेश्चन तो हमारा हो गया क्लियर। दूसरे क्वेश्चन में थोड़ा दिमाग लगाइए, छह बजे सुई छह पर रहती है, हाँ या ना? बोला ठीक है सर। अब सोलह मिनट, सोलह में आप कितने से भाग करेंगे? बोला सर पांच से भाग कर दो। दो तरीके हैं हमारे पास पांच से भाग करने के। एक तरीका है पांच से आप अगर सोलह में भाग करेंगे तो पांच तीन पंद्रह, हमारे पास एक कैरी आया, पॉइंट लगा के जीरो बढ़ा लिया, पांच दूने दस, तो हमारे पास कितना आया यहाँ पे 3.2, तो हम कहेंगे सर 3.2। लेकिन आपको इतना कैलकुलेशन करने की आवश्यकता नहीं है, इसमें रेगुलर फिक्स रहता है। क्या फिक्स रहता है कि जब आप 16 में 5 से भाग करेंगे तो 16 का दो गुना कर दो, 32, बीच में बस पॉइंट लगा दो। ऐसे इसमें 5 से भाग करोगे ना, इसमें 5 से भाग करोगे तो 17 का दो गुना कितना होता है 34, 34 को क्या कर दो आप 3.4 कर दो, ये सेम होता है। 18 हो, 18 दूने 36, बीच में पॉइंट लगा दो, 19 दूने 38, बीच में पॉइंट लगा दो, है ना। अब इसको भी कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, बीस चौक बीस दूनी बीस दूनी चालीस, चालीस में बीच में पॉइंट लगा देंगे, यानी 4 पर सुई रहेगी। तो ये क्लियर हुआ। अब देखो यहां पर हमने इन दोनों का अंतर लेना है, बोला 6 में से सर 3.2 घटा दिया तो 2.8 बचा हमारा, ठीक है। पॉजिटिव है या नेगेटिव है ये? बोला सर पॉजिटिव ही आएगा। तो 30 का मल्टीप्लाई करते हैं, 30 का मल्टीप्लाई हमने किया तो हम लोग जानते हैं सर जीरो से आपका जो जीरो है उसे यहां पर जो पॉइंट था ये वाला पॉइंट ये कट जाएगा, ठीक है, 2.8 ही तो बचेगा हमारा। अब 28 में 3 का मल्टीप्लाई करा हमने तो 84, और अगर ये पॉजिटिव आ रहा है तो मिनट का आधा जोड़ दो, 8 दूने 16, 8 जोड़ दो इसमें, 8 4 12 2 9, 92 डिग्री का कोण यहां पर आ जाएगा। ये क्लियर हुआ? 92 डिग्री का कोण क्लियर हुआ नहीं हुआ? कितना आसान है यार, है ना आसान? बहुत आसान है, विद इन सेकेंड्स में क्वेश्चन को किया जा सकता है विदाउट पेन और पेपर। देखो यहां 6 बजे सुई 6 पर रहेगी, 6 में से 3.4 माइनस कर दिया तो हमारे पास बचा 2.6, और 2.6 में 30 का मल्टीप्लाई कर दो भाई। अब आप लोग इतना जानते ही हो कि सर 0 से आपका पॉइंट कट जाएगा, तो 26 में 3 का मल्टीप्लाई करेंगे तो 26 तीय कितने होते हैं मेरे भाई, 26 तीय 78 हो गए, और 78 में मिनट का आधा जोड़ देंगे, 17 है तो आप जो जानते हैं 8 दूनी 16, 8.5 जोड़ देंगे 8.5, और इसमें 78 में 8.5 जोड़ोगे तो ये कितना हो जाएगा भाई आपका, ये हो जाएगा 86.5 डिग्री। तो 86.5 डिग्री का कोण हो जाएगा, 86.5 डिग्री, 86.5 डिग्री। ये 8 नहीं जोड़ना, 8.5, क्योंकि 8 दूनी 16, 8.5 दूनी 17, ठीक है, आ गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखो भाई, 6 बजे सुई 6 पर रहेगी और माइनस इसमें 3.6 करेंगे तो आपका 2.4 आंसर आएगा, और 2.4 को मल्टीप्लाई 30 से करना है तो 30 में आप जानते हैं 0 से पॉइंट कट जाता है, यहां पर पॉइंट काट लिया, 24 तीय कितने हो गए भाई, 24 का मल्टीप्लाई करा, 24 तीय 72, और 72 में आप लोग इसमें कितना जोड़ेंगे, 9 जोड़ देंगे, तो 9 और 2 11 और आपका 7 और 1 8, 81 डिग्री का कोण ये हो जाएगा, 81 डिग्री का कोण ये हो गया। आप लोग जल्दी से इसका आंसर कीजिए फटाफट, जल्दी से इसका आंसर कीजिए क्या होगा, जल्दी से इसका आंसर कीजिए क्या होगा। तो ऐसे प्रश्नों को अब आराम से निकाल सकते हैं कि बताओ छह से छह बज के पंद्रह मिनट पर कितने डिग्री का कोण बनेगा, 6:16 पर कितने डिग्री का कोण बनेगा, 6:17 पर कितने डिग्री का कोण बनेगा। ऐसा कोई भी प्रश्न आपके एग्जाम में आ जाए उड़ा दोगे।
बोला सर छह में से थ्री पॉइंट एट माइनस कर दो तो हमारे पास क्या बचेगा, टू पॉइंट टू। मल्टीप्लाई थर्टी से करेंगे तो बाईस तीय छियासठ होते हैं भाई, क्योंकि यहाँ से जीरो से पॉइंट कट जाएगा, बाईस बाईस तीय छियासठ, छियासठ का मल्टीप्लाई तीस, तीस से क्यों करेंगे अब, छियासठ में कितना जोड़ देंगे, बोला मिनट का आधा, तो नौ दूनी अट्ठारह, साढ़े नौ, नौ पॉइंट पाँच जोड़ दीजिए इसमें, तो छियासठ में नौ पॉइंट पाँच हमने जैसे ही जोड़ा तो हमारे पास आंसर क्या आ गया भाई, यह आ गया आपका सेवेंटी फाइव पॉइंट फाइव आंसर आ गया, सेवेंटी फाइव पॉइंट फाइव आपका आंसर आ गया। मैच कर रहा है? स्टडी पॉइंट करें सर, सभी क्लासेस की Master Class लीजिए। देखो भाई अगर सभी क्लासेस की Master Class में ले दूंगा तो फिर पेड बैच कौन खरीदेगा, ये दिक्कत हो जाएगी ना। ये कह रहे हैं कि सर सलमान खान के बिग फैन हो। नहीं भाई, सलमान खान का रत्ती भर भी फैन नहीं हूं मैं, ठीक है। मैं फैन हूं शहीद भगत सिंह का, भगत सिंह जी का, स्वामी विवेकानंद का, इनका फैन हूं मैं। हाँ ये है कि कभी कभी इंटरटेन करने के लिए जब कभी समय नहीं कटता तब थोड़ा बहुत इनको देख लेते हैं, बाकी मैं इनका कोई फैन वैन नहीं हूं एक परसेंट भी। चलो नेक्स्ट। अब देखिए हम लोग सबसे पहले जीरो डिग्री के कोण को सीखते हैं। तो ये एंगल निकालना आ गया आपको, ये एंगल निकालना आ गया। अभिषेक शर्मा कह रहे हैं सर थोड़ा फास्ट पढ़ाओ, मैंने पहले ही कहा था शांति से पढ़ते रहो, बीच में अपने आप सुझाव मत दीजिए, जो सुझाव मैं दे रहा हूं आपको प्लीज उनको रख के पढ़ लीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम। देखिए अब हम लोग सबसे पहले जीरो डिग्री के कोण की बात करते हैं। जीरो डिग्री का कोण आपने घड़ी में यहीं दिख रहा होगा, आप चलो यहीं दिख रहा है, दूसरी घड़ी में क्या दिखाना, इसी में ही क्रिस्टल क्लियर हो रहा है। जब घड़ी की दोनों सुइयां एक दूसरे के ऊपर होती हैं तो इसको बोलते हैं जीरो डिग्री का कोण, ठीक है, जीरो डिग्री एंगल। अब मेरे भाई जीरो डिग्री एंगल को आप समझना कि जीरो डिग्री का एंगल आपसे पहले पूछेगा कि बताओ कि बारह घंटे में कितनी बार बनता है, बारह घंटे में कितनी बार बनता है, है ना, चौबीस घंटे में कितनी बार बनता है। देन तीसरा क्वेश्चन है कि एक घंटे में कितनी बार बनता है जीरो डिग्री का कोण। देखो अब जरूरत पड़ेगी हमें इस घड़ी की। देखो भाई ये है जीरो डिग्री का कोण, जब ये सुइयां दोनों, ये कहां पहुंच गई भाई, ये खराब हो गई घड़ी, ज्यादा घूम गई। देखो लगभग ये बारह पर होती है, जैसे ये बारह पर है, ठीक है, अब कंप्लीट घूम करके दोबारा ये आएगी तो एक घंटे में एक बार जीरो डिग्री का कोण बनाएगी। देखो हर घंटे में देखो ये जीरो डिग्री का कोण बनाएगी, हर घंटे में जीरो डिग्री का कोण बनाएगी, हर घंटे में जीरो डिग्री का कोण बनाएगी, हर घंटे में जीरो डिग्री का कोण बनाएगी। ठीक है, मैं यही दिखा देता हूं आपको। भाई एक बात बताओ, सबसे पहले जो जीरो डिग्री का कोण बना कितने बजे? बारह बजे। अब बारह एक के बीच में तो अब बनेगा नहीं दोबारा, क्या बन जाएगा? ठीक है, हाँ, तो यहां पर ये एक से बारह के एक के बीच में नहीं बनेगा, ये लगभग एक से दो के बीच में यहां बनेगा लगभग। ठीक है, यहां बनेगा आपका फिर दोबारा से जीरो डिग्री का कोण। दोबारा आप दो और तीन के बीच में बनेगा, यहां जीरो डिग्री का कोण, फिर यहां बनेगा जीरो डिग्री का कोण, फिर यहां बनेगा, फिर यहां बनेगा, इसके बाद यहां बनेगा, फिर इधर बनेगा, यहां बनेगा, यहां, उसके बाद यहां। क्या इसके बीच में यहां बनेगा? बारह एक के बीच में नहीं बनेगा यार, इसके ग्यारह के और बारह के बीच में नहीं बनेगा, क्योंकि बारह बजे बनेगा सीधा। तो यार जब एक बात बताओ कि एक घंटे में एक बार बन रहा है तो बारह घंटे में कितनी बार बनना चाहिए था? डेफिनेटली सर सिंपल बात है, बारह बार बनना चाहिए। काउंट करना जरा, बारह बार बना है। देखो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह बार बना है। तो यहां पर आपको ध्यान देना है कि बारह घंटे में केवल ग्यारह बार बनता है मेरे भाई। तो अगर ग्यारह बार बन रहा है तो चौबीस घंटे में कितनी बार बन रहा है? बाईस बार, क्योंकि यही घड़ी दोबारा घूम के आती है बारह घंटे के बाद। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि यहां ग्यारह से लेकर के एक के बीच में इन दो घंटों में केवल ये कोण एक बार बना है, जबकि दो घंटे हैं दो बार बनना चाहिए था, बना एक बार है। कितने बजे? बारह बजे, सीधा बारह बजे बना है। ठीक है, तो जीरो डिग्री का जो कोण है सभी के लिए इंपॉर्टेंट रहेगी क्लास। ठीक है, ये जो एंगल है ये हम कह सकते हैं ग्यारह बजे से लेकर के एक बजे के बीच में केवल इन दो घंटों में एक बार बनता है, बाकी हर घंटे पे बनता है। ठीक है, तो यहां पर आप इस बात को समझ लेंगे। ठीक है, अब मैं आपसे प्रश्न पूछता हूं, अब मैं आपसे प्रश्न पूछता हूं, चलो सिंपल से क्वेश्चन पूछता हूं, आप मुझे बताना, तीन चार क्वेश्चन करूंगा मैं आपसे। सुबह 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 तीन बजे से तीन बजे से सुबह नौ बजे तक, नौ ए एम तक जीरो डिग्री का कोण कितनी बार बनेगा? जल्दी से आंसर करो, कितनी बार बनेगा?
कितनी बार बनेगा? दूसरा, ये तो पहला प्रश्न है। दूसरा प्रश्न है, सुबह नौ बजे से, सुबह नौ बजे से दोपहर दो बजे तक, दो बजे तक जीरो डिग्री का कोण कितनी बार बनेगा? कितनी बार बनेगा? जल्दी से आंसर करो भाई, फटाफट, स्पीड से, स्पीड से आंसर करो दोनों प्रश्नों का। देखिए यहां कैसे कर सकते हैं हम, हम जानते हैं तीन से नौ बजे के बीच हमें ये देखना है तीन से नौ कितने घंटे हो गए। बोलो तीन से चार, चार से पांच, पांच से छह, छह से सात, सात से आठ, आठ से नौ, तो छह घंटे हो गए। यहां छह घंटे, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि हर घंटे में यार एक बार बनता है, एक घंटे में एक बार, तो सीधी सी बात है कि छह घंटे में सर छह बार बनेगा, तो इसका आंसर छह बार होगा नहीं होगा। अब हम अपनी घड़ी से चेक करते हैं कितने बजे से, तीन बजे से नौ बजे तक, तो तीन यहां है, नौ यहां है, देखना नीचे कितनी बार बना है, एक दो तीन चार पांच छह, छह बार बना है, बिल्कुल सिंपल सा आंसर है। लेकिन अगर इस समय के बीच में कोई ग्यारह बजे से लेकर के एक बजे का समय आता तो एक हमें घटा देना होता फिर यहां से। देखो जैसे हम इस प्रश्न में देखें, सुबह नौ बजे से लेकर के दोपहर दो बजे तक जीरो डिग्री का कोण कितनी बार बना है, तो नौ से दो, नौ से दस, दस से ग्यारह, ग्यारह से बारह, बारह से एक, एक से दो, पांच, पांच घंटे हो गए। तो पांच घंटे में पांच बार बनना चाहिए, लेकिन बनेगा कितनी बार, चार बार। चेक कर लो भाई कितना, नौ बजे से दो बजे तक, तो नौ देखो ये रहे और दो ये रहे, इस बीच में आप देखो एक दो तीन चार, कितनी बार बन रहा है, कितना, एक मिनट रुको, नौ बजे से लेकर के दो बजे तक, नौ से दस, दस से ग्यारह, ग्यारह से बारह, बारह से एक, एक से दो, पांच घंटे में चार बार। ये देखो एक दो तीन चार, बन रहा है ना चार बार, क्लियर हो गया। दस बज के बारह मिनट के बीच कौन सा कोण बनेगा, अभी ये ट्रिक तो बता दी है मैंने यार, अभी मैंने ट्रिक आपको बता दी है, कोई भी कर देगा इसको। मैं बताता हूं थोड़ा सा आपको, जैसे एक प्रश्न एक स्टूडेंट, ये क्लियर हुआ पहले ये बताऊं, ये क्लियर हुआ आपको, मैं बताता हूं आपको कैसे निकालना है उसको, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे ये प्रश्न मैंने बताए हैं ना उसी हिसाब से निकलेंगे, मैं आपको करके दिखा देता हूं। हालांकि पूछा है आपने दस बज के बारह मिनट पे घड़ी की सुइयों के बीच कितने डिग्री का कोण बनेगा, तो हम कैसे कर सकते हैं? बोला सर ये सुई दस पे ही रहेगी डेफिनेटली, बारह में पांच से भाग कर लेंगे, बारह दूने चौबीस, यानी कि आपका आ जाएगा फोर टू पॉइंट फोर। अगर दस में से टू पॉइंट फोर हमने माइनस कर दिए तो कितने बचेंगे भाई?
कितने बचेंगे? 7.6 बचेंगे। 7.6 हमारे यहां पर बचे। इसमें आपको मल्टीप्लाई कितने से करना है? 30 से करना है। बोला सर पॉइंट से 30 माइनस हो जाएगा। पहले देखो ये पॉजिटिव है तो कुछ घटेगा नहीं, जुड़ेगा। तो 76 का 3 गुना करेंगे तो छह तीन अट्ठारह के 8 हो जाएंगे, छह तीन अठारह के 8 हो गए। हमारे पास एक बचा, सात या इक्कीस और एक बाईस, दो सौ अट्ठाईस डिग्री का। 228 में मिनट का आधा तो छह, छह जोड़ दो इसमें, छह दूनी बारह, तेरह चौदह, हासिल एक, दो और एक तीन, दो सौ चौंतीस डिग्री का कोण बना, 234 डिग्री का। अब 234 डिग्री का कोई कोण होता नहीं, ऐसा होता है? अरे होता है मेरे भाई, दोनों कोण होते हैं, एक समय पर दो कोण बनते हैं। मान लो 90 डिग्री का ये कोण है तो एक समय में एक 90 डिग्री का बना, दूसरा 270 का। लेकिन हमें हमेशा छोटा कोण बताना होता है। डायरेक्ट अगर एग्जाम में पूछा जाएगा कि बड़ा कोण कितने डिग्री का बने, बनेगा, तो बड़ा कोण तो 234 का बनेगा, लेकिन आपको 234 ऑप्शन में नहीं होगा, आपको 360 में से माइनस कर देना है इसको, 234 को। तब आपका आंसर होगा 10 में से 4 कम करेंगे 6, 5 में से 2 और ये आपका 1, 126 डिग्री का कोण होगा, ये करेक्ट आंसर होगा। तो ऑप्शन में आपको 126 डिग्री दे रखा होगा। अरे बालियान काम करेगा, मैं बता तो रहा हूं आपको, आप टेंशन क्यों कर रहे हो, क्लास को लो, हर एक एग्जाम में काम करेगा, one day competitive all exams में काम करेगा ये, ठीक है। पी टेट, सी टेट, ई टेट, जो भी हो आपका टेट हो, सब में काम करेगा। प्लीज फोकस कीजिए पढ़ाई पर, ठीक है। किस में आएगा किस में नहीं आएगा इस पर फोकस मत कीजिए, जहां भी Reasoning आती है वहां सब जगह आएगा। तो ये हमारा 0 डिग्री का कोण आपको क्रिस्टल क्लियर हुआ, कितनी देर में कितनी बार बनता है। अब हमारे पास प्रश्न एक और हम रखते हैं कि 0 डिग्री के कोण में बताओ 9 बजे से लेकर के 10 बजे के बीच, 9 से 10 बजे के बीच 0 डिग्री का कोण कितने बजे बनेगा, कितने बजे बनेगा? करो आंसर, करो आंसर भाई, फटाफट करो। बोला 9 से 10 बजे के बीच 0 डिग्री का कोण कितने बजे बनेगा, कितने बजे बनेगा? आपने हजार तरीके सीख रखे होंगे, मुझे नहीं पता, आप इस चीज को ध्यान दीजिए, ठीक है। बताइए भाई, 9 से 10 बजे के बीच 0 डिग्री का कोण कितने बजे बनेगा? तो इसके लिए आपको क्या करना होता है, सिंपल तरीका है, सिंपल तरीका, बड़ा आसान तरीका है। एक ट्रिक याद रखेंगे जो आपकी हमेशा हर जगह काम करेगी, 60/11 मल्टीप्लाई करना है। ये आपकी ट्रिक है, ये भूलना नहीं है, ये ट्रिक है। कोई भी एंगल निकालना हो ट्रिक यही लगने वाली है, ठीक है, यही ट्रिक लगने वाली है।
मैंने कहा यहां से कि नौ बजे सुई नौ पर रहेगी, नौ का मल्टीप्लाई साठ बटे ग्यारह में कर दीजिए। अब आप कहेंगे सर नौ छिक्के नौ छिक्के चौवन, पांच सौ चालीस बटे ग्यारह, ग्यारह से काट लो इसको चौवन को, ग्यारह चौके चौवालीस, ग्यारह नौ निन्यानवे, एक बटे ग्यारह, इतने मिनट पे बनेगा। कितने बजकर? शुरुआत वाला समय नौ बजकर उनचास सही एक बटे ग्यारह मिनट पर आपका जीरो डिग्री का कोण बनेगा, जीरो डिग्री का कोण बनेगा। क्लियर हो गया? क्लियर हो गया भाई सबको? क्लियर हो गया? अगला क्वेश्चन देखो, कोई भी क्वेश्चन आप कर सकते हो इसी से। आप बताइए मुझे, तीन से चार के बीच जीरो डिग्री का कोण कब बनेगा? तीन से चार के बीच जीरो डिग्री का कोण कितने बजे बनेगा? कितने बजे बनेगा? करो भाई आंसर, बताओ बताओ बताओ, जल्दी से बताओ फटाफट। सिंपल तरीका है, आसान तरीका है। अभिषेक शर्मा कह रहे हैं सर छोटा एंगल क्यों लेते हैं? तुम्हारी मर्जी है, बड़ा एंगल ले लो भाई। क्यों? एग्जामिनर सो आप, एग्जामिनर तो आपसे छोटा ही कौन पूछता है। आपको अपने घर से जंगल जाना है और प्रेशर बना हुआ है आपका, बताओ घूमते हुए जाओगे सीधे भागोगे? सीधे भागोगे भाई, बस समझ गए हो गए I hope. चलो भाई आंसर करो इसका। देखो बच्चे, जब तीन से चार के बीच पूछ रहा है, तीन में मल्टीप्लाई कितने से करना है? साठ बटे ग्यारह से। छह तीन अठारह, एक सौ अस्सी बटे ग्यारह को भाग करना आप जानती हो यार, बच्चे हो, हैं, बड़े हो गए अब, उतने छोटे तो नहीं हो कि इसका भाग भी नहीं कर पाओगे। आपने काटा भाई एक सौ अस्सी को, तो ये ग्यारह एकम ग्यारह, हमारे बच्चे भाई सात, ग्यारह छिक्के छियासठ, सोलह सही कितना, चार बटे ग्यारह आंसर आ जाएगा। इतना मिनट कितने बजकर भाई? तीन बजकर, तो तीन बजकर सोलह सही चार बटे ग्यारह मिनट आपका आंसर होगा। इतने बजे आपका जीरो डिग्री का कोण बनेगा। ठीक है, ओके, नेक्स्ट आगे बढ़िए भाई, आगे आइए। देखिए यहाँ पे ये एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी नहीं अभी तो यार जीरो डिग्री का ही करो। और जीरो डिग्री में आप चार से पांच के बीच बताओ, जीरो डिग्री एंगल चार से पांच, चार पांच के बीच जीरो डिग्री कोण, जीरो डिग्री का कोण कब बनेगा बताओ जरा, फटाफट करो, फटाफट फटाफट जल्दी से स्पीड से बताइए। चार से पांच के बीच जीरो डिग्री का कोण कब बनेगा? तो आपका आंसर होगा चार गुणा साठ बटे ग्यारह, छह चौके चौबीस, दो सौ चालीस बटे ग्यारह, ग्यारह दूने बाईस, ग्यारह दूने बाईस, दो इधर ले लिए, और उसके बाद आपका आएगा ग्यारह एकम ग्यारह, इक्कीस सही नौ बटे ग्यारह मिनट। कितने बजकर, कितने बजकर? तो भैया आपका आंसर आएगा ये चार बजकर इक्कीस सही नौ बटे ग्यारह मिनट पे आपका जीरो डिग्री का कोण बनेगा। आ रहा है समझ में? आ रहा है समझ में सभी को भाई? नेक्स्ट, अच्छा एक बात बताओ मुझे, दो प्रश्न क्लियर करते हैं, दो प्रश्नों को क्लियर करते हैं आपके सामने। यहाँ पे एक प्रश्न दे दिया कि भाई ग्यारह से बारह के बीच, ग्यारह से बारह के बीच जीरो डिग्री का कोण का कोण, एक तो हमने ये बना दिया। एक मैंने कहा बारह से एक के बीच जीरो डिग्री का कोण कितने बजे बनेगा। इन दोनों प्रश्नों के आंसर आपको देने हैं, इन दोनों प्रश्नों के आंसर कीजिए फटाफट। आपसे कह रहा है कि ग्यारह से बारह के बीच जीरो डिग्री का कोण, बारह से एक के बीच जीरो डिग्री का कोण। तो देखो यहां हम जानते हैं सर ग्यारह गुणा साठ बटे ग्यारह, तो ग्यारह से ग्यारह उड़ गए यहाँ पे भाई, साठ मिनट बचे हमारे, यानी आंसर क्या होगा ग्यारह बजकर के साठ मिनट। और ग्यारह बज के साठ मिनट तो कोई होता नहीं मामला, साठ मिनट का मतलब एक घंटा, तो बारह बजे बनेगा सीधा, तो यहाँ बारह बजे बनता है, इसीलिए मैं कह रहा हूं कि ग्यारह से बारह के बीच में नहीं बनता, सीधा बारह बजे बनता है। ऐसे ही आपने देखा भाई बारह गुणा साठ बटे ग्यारह, बारह छिक्के बहत्तर, सात सौ बीस बटे ग्यारह, ग्यारह छिक्के छियासठ, और बाकी इधर ले लिए ग्यारह पंजे पचपन, पैंसठ सही पांच बटे ग्यारह मिनट। तो मेरे भाई अगर आप ये कहने लग जाओ कि बारह बजकर पैंसठ सही पांच बटे ग्यारह मिनट, तो हमारा आंसर क्या होगा सर? पैंसठ मिनट क्या होता है, साठ मिनट के बाद तो एक घंटा हो जाएगा, तो इसमें से साठ मिनट घटाओ तो एक बजकर पांच सही पांच बटे ग्यारह मिनट पे बनेगा। तो बारह से एक के बीच में कोई कोण नहीं बनता है, सीधा कितने बजे बनता है? बारह बजे। बारह के बाद सीधा एक बज के पांच सही पांच बटे ग्यारह मिनट पे आ गए। ये आपको सारे के सारे नहीं आए भाई, ये आपको आ गया नहीं आया? ये जीरो डिग्री का एंगल का, जीरो डिग्री एंगल का कोण था। I hope कि आपने अच्छे से क्रिस्टल इसको समझ लिया होगा अच्छे तरीके से। क्लियर हो गया भाई? क्लियर हुआ आपको? जल्दी से बताइए सभी। अब आते हैं हम 180 डिग्री के कोण पे। ये 180 डिग्री का कोण है, दिखाई दे रहा है? 180 डिग्री का कोण मतलब बिल्कुल आमने सामने, ये तो हमने और कर दिया आमने सामने इस तरीके से, ठीक है। एक इधर है तो एक इधर है, जिसे हमारा फेस और पीठ रहती है 180 डिग्री है। ये सबसे पहले देखो 180 डिग्री का कोण कब बन रहा है? बोला सर हमारा छह बजे बनता है, सीधा सीधा छह बजे बन रहा है, है ना। जब छह बजे बन रहा है तो एक चीज का ध्यान दीजिए, अगर मैं आपसे ये कहने लग जाऊं, क्या कहने लगूं कि भाई ये बताओ कि ये एक घंटे में कितनी बार बनता है, तो आपका आंसर होगा सर एक बार बनता है। तो फिर इसका मतलब तो ये बारह घंटे में आपका जो है बारह बार बनना चाहिए, लेकिन बनता ग्यारह बार है। क्यों बनता है अभी बता दूंगा। ऐसे ही आप लोग अगर ये कहें कि भाई चौबीस घंटे में कितनी बार बनता है, तो चौबीस घंटे में बनना चाहिए था चौबीस बार, लेकिन बनेगा ग्यारह दूने बाईस बार। ऐसा क्यों है? क्योंकि आप लोग जानते हैं कि मेरे दोस्त यहां पर आपका पांच से लेकर के सात के बीच इन दो घंटों में ये एक बार बनता है। यहाँ घंटे कितने? दो घंटे हैं। बनता कितनी बार है? एक बार। ऐसा क्यों होगा? देखो अभी समझा देंगे आपको। क्योंकि सीधा बनता है छह बजे, छह बजे के बाद सात बजे के बाद बनेगा आगे, या पांच बजे से पहले बनेगा। तो यहां पर आपको ध्यान करना है, ये ग्यारह बार बनता है। ऐसे दो ही कोण हमारी पूरी घड़ी में है जो एक घंटे में एक बार और बारह घंटे में ग्यारह बार बनते हैं। वो जीरो डिग्री का है और एक सौ अस्सी डिग्री का है। ये बात आपको एकदम लर्न होनी चाहिए, याद रहनी चाहिए। यानी जीरो डिग्री का कोण हो या एक सौ अस्सी डिग्री का कोण हो, ये दोनों कोण आपके इस प्रकार से बनते हैं, ठीक है, इस प्रकार से बनते हैं। एक घंटे में एक बार, बारह घंटे में ग्यारह बार, चौबीस घंटे में बाईस बार। भूलना बिल्कुल नहीं है, याद रखना एकदम, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, एक चीज ध्यान करते हैं सबसे पहले कि सर जब हम इस इस बात को ध्यान रखो, ये बात है ना आपकी, इसको ध्यान रखो, कोई भी कोण निकालने के लिए कितना प्लस या माइनस करें, कितना प्लस या माइनस करें, इस बात को पहले आप समझिए कि जब आपको जीरो डिग्री का कोण निकालना है तो प्लस माइनस कुछ किया था आपने? नहीं। जैसे नौ से दस के बीच पूछ रहा था तो नौ गुणा साठ बटे ग्यारह ये ट्रिक लगा रहे थे। ये ट्रिक तो आपकी साठ बटे ग्यारह तो हर जगह लगनी लगनी है। लेकिन जब आप तीस डिग्री का कोण निकालोगे तो माइनस प्लस एक करोगे, आप साठ डिग्री का निकालोगे तो प्लस माइनस दो करोगे।
नब्बे डिग्री का निकालोगे तो प्लस माइनस तीन करोगे, एक सौ बीस का निकालोगे तो प्लस माइनस चार करोगे, एक सौ पचास का निकालोगे तो प्लस माइनस पांच करोगे, एक सौ अस्सी का निकालोगे तो प्लस माइनस छह करोगे। ये काम आपको हमेशा करना है, ठीक है, ये काम हमको करना है। तो हम अभी कितने डिग्री का निकालना सीख रहे हैं? बोला सर एक सौ अस्सी डिग्री का, तो प्लस माइनस कितना करना है? छह। प्लस माइनस कितना करना है? छह। अब क्यों कर रहे हैं प्लस माइनस छह, ये भी पता है आपको? देखो अभी बताता हूं। वापस आया मैं नब्बे डिग्री पे, ये रहा। तो यहां जब हम यहां पर ना ये एक सौ अस्सी का निकाल रहे हैं तो छह प्लस माइनस क्यों कर रहे हैं पता है? क्योंकि यहां पर स्टेप एक दो तीन चार पांच छह, छह स्टेप है ना ये, इसलिए हम ऐसा कर रहे हैं, इसलिए ऐसा कर रहे हैं। किसी भी एक सौ अस्सी का कोण कहीं भी आए, देखो मान लो यहां बन जाए तो भी आपका एक दो तीन चार पांच छह स्टेप बनेगा। तो हम छह प्लस माइनस इसलिए कर रहे हैं क्योंकि यहां पर बनता तो एक ही बार है, फिर माइनस क्यों कर रहे हैं सर, प्लस क्यों नहीं कर रहे? ठीक है, हर बार, क्योंकि एक बात को ध्यान करना कि जब हमारी संख्या, ये नोट कर लो, <clears throat> जब जब घंटों की संख्या, घंटों की संख्या छह से अधिक हो, छह से अधिक हो, छह से अधिक हो, ये मैंने लिखा है या नहीं लिखा, एक बार चेक करो यार, नहीं लिखा। ये जब घंटों की संख्या छह से अधिक हो तो घंटे या घंटों में से छह घटाकर कैलकुलेशन करेंगे। ये ट्रिक है आपकी, ध्यान रखना, मैं ट्रिक से बता रहा हूं आपको। पहला ये है, दूसरा ये है कि जब दिए गए घंटों की संख्या छह से कम हो, जब दिए गए घंटों की संख्या, घंटों की संख्या छह से कम हो, छह से कम हो, तब छह जोड़कर आंसर करेंगे, जोड़कर उत्तर देंगे या जोड़कर कैलकुलेशन करेंगे। इनको आप बात को नोट करो भाई, दोनों बातों को, इन दोनों बातों को आप नोट कर लीजिए, ये बहुत काम की चीज है जो आपके आगे इस्तेमाल होने वाली है। यानी मैंने बताया था ना एक सौ अस्सी का निकालने के लिए एक स्टेप, दो स्टेप, तीन चार पांच छह, तो प्लस या माइनस छह करेंगे, या तो प्लस छह कर लो या माइनस छह। प्लस छह कब करना है, माइनस छह कब करना है आप जानते ही हो। जब घंटों की संख्या छह से अधिक होगी तो माइनस के छह करोगे, और जब घंटों की संख्या छह से अधिक होगी तो आप माइनस छह करोगे, और जब दिए गए घंटों की संख्या छह से कम होगी तो आप जोड़कर आंसर करोगे। ठीक है, जोड़कर आंसर करोगे। क्लियर हो गया? इतना क्लियर हुआ? चलिए बहुत बढ़िया।
आपसे बहुत कुछ सीखा है अरविंद भाई, थैंक यू वेरी मच। देखिए आप प्रश्न को करते हैं, कोई प्रश्न दे दिया मैंने 180 डिग्री का, मान लो कोई भी, मैंने कहा आपसे ये बताओ तीन से चार के बीच, तीन से चार के बीच 180 डिग्री का कोण कितने बजे बनेगा, कितने बजे बनेगा, कितने बजे बनेगा? तो आप लोगों का आंसर क्या होना चाहिए ये आप बताइए मुझे, ये आप लोग मुझे फटाफट से बताइएगा कितने डिग्री का कोण बनेगा, यानी सॉरी तीन से चार बजे के बीच कब 180 डिग्री का कोण बनेगा। तो एक प्रश्न मैं आपको बता देता हूं, बाकी के आप खुद से करना। भाई तीन संख्या कितने से कम है, छह से अधिक है कम है? बोला सर छह से कम है। कम है तो छह जोड़ करके आंसर करना है। छह और तीन नौ, नौ गुणा साठ बटे ग्यारह आपकी ट्रिक है, उसको लगा दो। नौ छक्के चौवन, पांच सौ चालीस बटे ग्यारह, इसको आपने काटा ग्यारह चौके चौवालीस, ग्यारह पंजे पचपन ज्यादा हो जाएंगे, उनचास सही एक बटे ग्यारह। तो कितने बजकर? बोला सर तीन बजकर। तो तीन बजकर उनचास सही, तीन बजकर उनचास सही एक बटे ग्यारह मिनट पे भाई आपका ये बनेगा कोण नब्बे डिग्री, इसका एक सौ अस्सी डिग्री का। कहाँ गया? आजा आजा आजा, चलो आ गया समझ में भाई, क्लियर हुआ, ओके की रिपोर्ट है। आगे आ जाओ नेक्स्ट, नौ से दस बजे के बीच, नौ से दस बजे के बीच 180 डिग्री का कोण, 180 डिग्री का कोण कितने बजे बनेगा, कितने बजे, कितने बजे बनेगा? बताओ भाई कितने बजे बनेगा, जल्दी से फटाफट बताओ, जल्दी फटाफट। ऑफलाइन सेंटर भाई सब बंद कर दिया, अब नहीं है ऑफलाइन सेंटर। पहले था बुलंदशहर में था, खुर्जा था, गाजियाबाद था, अब सेंटर नहीं है। जयपुर में भी था लेकिन अभी नहीं है, अभी सारे बंद कर दिए, अभी ऑनलाइन से ही फुर्सत नहीं मिल पाती है तो ऑफलाइन क्या करेंगे खोल के। नौ से दस बजे के बीच 180 डिग्री का कोण कितने बजे बनेगा बताओ जरा। अरे भाई इतने, इतना आसान प्रश्न है कि आपको क्या करना है, नौ वैल्यू छह से अधिक है कम है? सर ज्यादा है, तो अगर छह से ज्यादा वैल्यू है तो माइनस, आपने नौ वैल्यू छह से ज्यादा है तो माइनस के छह करने। तीन आया, तीन में साठ बटे ग्यारह से मल्टीप्लाई करना है, छह तीन अट्ठारह, एक सौ अस्सी बटे ग्यारह करोगे तो आप काट लो, ग्यारह दूने बाईस ज्यादा हो जाएंगे, ग्यारह एकम ग्यारह, आपने सात लिया, ग्यारह छक्के छियासठ, सोलह सही चार बटे ग्यारह आपका आंसर आ जाएगा। यानी कितने बजकर, नौ बजकर सोलह सही चार बटे ग्यारह मिनट पे आपका कितने डिग्री का, एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनेगा। क्लियर हुआ है ना? आसान, बहुत सिंपल है, आराम से चुटकियों में चले जाओगे, चुटकियों में।
क्लियर है? ये कैलकुलेशन तो करनी आती है ही आपको। अरे भैया अगर हमें एक ये ग्यारह से भाग करना पड़े 180 में, तो हम लोग आराम से कर देंगे ऐसे करके, जैसे बचपन में करते थे। ग्यारह एकम ग्यारह, हमारे आठ में से एक कम कर दिया तो सात, जीरो हमने उतार लिया क्योंकि ग्यारह से जाएगा नहीं भाग, तो ग्यारह छिक्के छियासठ, छियासठ का मतलब यहां पर दस में से छह कम कर दिए चार। अब इसको बटे में लिख लो, बटे में लिख लेंगे, पहले सोलह लिखा जाता है, फिर चार लिखा जाता है, फिर ग्यारह लिखा जाता है, इतना आंसर आ जाएगा। तो कितने बजकर, जो पहले वाला समय होता है, तो नौ बजकर सोलह सही चार बटे ग्यारह मिनट आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, सभी सब्जेक्ट का Master Class चलाओ, संतोष भाई चलाएंगे, कोशिश करेंगे। इतना क्लियर हुआ मेरे भाई? चलो आगे आ जाओ। अरे नब्बे डिग्री पहले एक सौ अस्सी तो कवर हो जा। अब सबसे पहली बात है कि भाई एक प्रश्न बताना मुझे, पांच से छह बजे के बीच 180 डिग्री का कोण कितने बजे कितने बजे बनेगा? ठीक है, एक प्रश्न तो ये है। नेक्स्ट है आपका छह से, ऊपर कर दूं इसको, छह से सात बजे के बीच 180 डिग्री का कोण कितने बजे बनेगा, कितने बजे बनेगा, बताइए जरा फटाफट, बताइए जरा। देखो बड़ा सिंपल है, यहाँ पे कोई दिक्कत ही नहीं है, एक परसेंट भी, आराम से कर ले जाओगे। बोला सर पांच छह से कम है ज्यादा है? बोला सर कम है, छह जोड़ दो पहले, छह पांच ग्यारह, ग्यारह गुणा साठ बटे ग्यारह। तो अगर मैं ग्यारह से ग्यारह को उड़ा दूंगा तो मेरे पास साठ मिनट बचे, तो मैं कहूंगा पांच बजकर के सर साठ मिनट आंसर होगा। लेकिन पांच बज के साठ मिनट कोई आंसर होता ही नहीं, कितने बजे होता है? सीधा छह बजे। तो यहां हमारा जो कोण बनेगा वो छह बजे बनेगा, हाँ या ना? अब छह से सात बजे के बीच, तो आप लोग जानते हैं सर छह में कितना माइनस करें प्लस करें, आपने तो बताया ही नहीं। आपने बताया छह से अधिक है तो माइनस कर दो छह, छह से ज्यादा वैल्यू है तो माइनस कर दो, कम है तो प्लस कर दो, लेकिन छह ही वैल्यू हो तो, तो छह बजे अपने आप में छह बजे कोण बनता है भाई, इसमें आपका आंसर कोई निकलेगा नहीं, सीधा छह बजे बनता है, सीधा छह बजे बनता है, कुछ करने की जरूरत ही नहीं। आप घड़ी में देख तो पा रहे हो, देखो ना घड़ी में, ये रहा छह बजे बनता है सीधा, क्लियर है, छह बजे बनता है। अब यहां प्रश्न आपको दे दिया, मान के चलिए ये एंगल निकालना आ गया आपको, एंगल निकालना आ गया भाई, एंगल निकालना आ गया होगा आई होप। चलो इसको नोट वोट मत करने करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि मैं पीडीएफ दे दूंगा इसके, वहां से कर लेना इसको नोट। अरे ये क्या हो गया इसे?
चलो ठीक है, इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। आगे हम बढ़े तो मेरे भाई हम अब बात करने वाले हैं, ये बताओ सुबह सुबह दो बजे से दो बजे से सुबह दो बजे से शाम पांच बजे तक, सुबह नहीं आप ये लगाओ, सुबह चार बजे से सुबह ग्यारह बजे तक 180 डिग्री का कोण कितने बजे बनेगा, कितने बजे बनेगा, बताओ जरा, बताइए। पीडीएफ Teligram पे मिल जाएगा या Competition Guru ऐप पे मिल जाएगा? ठीक है, Teligram पे मिलेगा या Competition Guru ऐप पर मिलेगा, ठीक है। और अगर आपको पेड बैच लेना है Reasoning का, वो भी ले सकते हो आप Competition Guru ऐप से, बहुत ही कम फीस के साथ आपको मिलेगा, वहां देख लेना आप कितने का है। देखो भाई चार बजे से लेकर के आपको ये देखना है सर चार बजे से ग्यारह बजे तक कितने घंटे हो गए, चार से पांच, पांच से छह, छह से सात, सात से आठ, आठ से नौ, नौ से दस, दस से ग्यारह, यानी हमारे पास घंटे हो गए सात। तो सात घंटे में ये सात बार बनना चाहिए। लेकिन हमें ये देखना है कि सर कहीं ऐसा समय तो नहीं है इसमें जो पांच से लेकर के सात बजे के बीच का हो। अगर पांच बजे से सात बजे तक के बीच का कोई समय होगा तो फिर हमें एक माइनस करना पड़ेगा। तो चार से पांच, देखो पांच से सात बजे के बीच का है तो इसमें से एक माइनस कर देंगे तो हमारा बनेगा यहाँ पे छह बार, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि पांच से सात के बीच दो घंटों में एक बार बनता है, दो घंटों में एक बार बनता है। ठीक है, कर सकते हैं आप इस प्रकार के प्रश्नों को, हाँ या ना? कर लेंगे। चलो तो अब आते हैं हम सीधा नब्बे डिग्री पर। नब्बे डिग्री पर देखो ये नब्बे डिग्री का कोण है, नाइंटी डिग्री एंगल। ध्यान दीजिए, फोकस करिए इस प्रश्न के अंदर आप, क्या होगा इसका आंसर, कैसे होगा, क्या करेंगे इसमें, लगाइए अपने logic. Abhishek Sharma, Rahul, welcome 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 भाई, welcome.
देखिए आप लोग जानते हैं कि सर 90 डिग्री का कोण एक घड़ी में 12 घंटे के अंदर अंदर कितनी बार बनेगा? 12 घंटे के अंदर, यानी ये एक घंटे में दो बार बनता है। मैं आपको दिखाता हूं, जैसे 3 बजे का समय ले लो आप घड़ी में, घड़ी के अंदर आप ले लो 3 बजे का समय, घड़ी के अंदर आप ले लो 3 बजे का समय। ये जैसे देखो 3 बजे का समय है, एक मिनट रुकना, हुआ कुछ नहीं, इसका शीशा तोड़ दिया मैंने, अब इसको मैं हाथ से घुमा सकता हूं, ठीक है। देखो जैसे ये समय है, अभी वॉइस क्लियर हो गई होगी भाई, ठीक है। देखो जैसे ये 3 बजे का समय है, ठीक है, इतना क्लियर है। अब ये एक तो 3 बजे आपका 90 डिग्री का कोण बना, इस बीच में बन रहा है। अब यहां से आप देखो एक घंटे में 3 बजे के बाद एक बार और 90 डिग्री का कोण बनेगा लगभग इस समय में, ठीक है। यहां भी तो देखो आप 90 डिग्री का कोण है, ठीक है, यहां भी तो 90 डिग्री का कोण है। तो 90 डिग्री का जो कोण होता है वो एक घंटे में दो बार बनता है, एक घंटे में दो बार बनता है। और बेसिकली हमने देखा ना, बेसिकली तो एक फिक्स समय है आपका, देखिए 9 बजे जब ये आपका बनता है, ठीक है, फिक्स समय है 9 बजे, और एक आपका है कितना बजे, 3 बजे। तो इस बीच में आप ध्यान रखना, इस बीच में आप ध्यान रखना कि 8 बजे से 10 बजे तक, पहले आप देखो ये 90 डिग्री का कोण एक घंटे में कितनी बार बनता है? बोला सर एक घंटे में 2 बार बनता है। कितनी बार? 2 बार बनता है। तो एक घंटे में 2 बार है तो 12 घंटे में कितनी बार बनेगा? बोला सर बनता ये बाईस, दो घंटे में 22 बार बनता है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि 24 बार बनेगा। अब 24 घंटे में कितनी बार बनता है? 44 बार। ऐसा क्यों है? तो आप लोग ध्यान देंगे, आप लोग ध्यान देंगे कि यहां 8 बजे से 10 बजे तक कितने घंटे हो गए? 2 घंटे। तो यहां 2 घंटे में कितनी बार बनना चाहिए? बोला सर 4 बार बनना चाहिए, लेकिन बनेगा कितनी बार? केवल 3 बार। तो एक बार तो यहां से कम हो चुका है। ठीक, अब यहां देखो 3 बजे तो 2 से 3 के बीच, 2 से 4 के बीच में 2 घंटे होते हैं, लेकिन इन 2 घंटों में ये बनता कितनी बार है? 3 बार। तो यहां भी एक बार कम हो गया, एक बार इधर कम, एक बार इधर कम, तो 24 घंटे में 12 दूनी 24 नहीं, 24 माइनस 2, ठीक है, 24 माइनस 2 <clears throat> तो कितनी बार बनेगा? तो आपका बनता ही है एक घंटे में 2 बार, 12 घंटे में 22 बार, 24 घंटे में 44 बार। ये बात आप ध्यान रखें, क्योंकि एक घंटे में 2 बार बनता है तो एक बार आप प्लस करके आंसर करेंगे, एक बार आप माइनस करके आंसर करेंगे। अब मुझे बताओ नब्बे, नब्बे डिग्री के कोण के अंदर हमें कितना प्लस माइनस करना है? जैसे मैंने बताया कि आप 0 डिग्री का कोण निकाल रहे थे तो कुछ भी प्लस माइनस नहीं कर रहे थे, डायरेक्ट आप आंसर कर रहे थे, ठीक है, डायरेक्ट आप आंसर कर रहे थे 60/11 की ट्रिक लगा करके। लेकिन जब 90 डिग्री का कोण निकाल रहे थे तो आप 6 प्लस माइनस कर रहे थे, ठीक है। अब यहां पर आप लोग अगर 90 डिग्री का कोण निकालते हैं तो कितना प्लस माइनस करेंगे, ये आप लोग फटाफट से बताइएगा, कितना प्लस माइनस करेंगे। बोला महेश भाई, राहुल भाई बता रहे हैं कि सर 3 प्लस माइनस करेंगे। गुड। तो अब यहां पर आप लोग 3 प्लस माइनस करेंगे, क्यों? क्योंकि हमारे जो स्टेप है वो तीन तीन स्टेप है। यहाँ पे देखो 1 2 और 3, 1 2 और 3, 3 स्टेप प्लस माइनस करेंगे। अब आपसे कुछ भी पूछे, कभी भी कितने भी डिग्री का कोण पूछे, हम आराम से बता सकते हैं, कोई हमें दिक्कत इसमें होने वाली नहीं है, ठीक है, कोई हमें दिक्कत होने वाली नहीं है। इसी को हम 270 डिग्री का कोण भी कहते हैं, ध्यान रखना। क्या 270 डिग्री का कोण कहते हैं या समकोण भी कहते हैं इसको, राइट एंगल भी इसी को कहते हैं, नोट कर लेना इस बात को, राइट एंगल भी कहते हैं इसको, ठीक है, समकोण। अब प्रश्न देता हूं मैं आपको। मैंने कहा कि भाई छह से छह से सात बजे के बीच, छह से सात बजे के बीच <clears throat> 90 डिग्री का कोण कितने बजे बनेगा?
कितने बजे बनेगा? तो आंसर क्या होगा भाई, ये बताओ फटाफट से, क्या आंसर होगा आपका, क्या आंसर होगा? सर सिंपल है, एक बार आप छह में प्लस के तीन करेंगे, <clears throat> छह और तीन नौ, नौ गुणा साठ बटे ग्यारह करेंगे एक बार, और एक बार छह में से तीन माइनस करेंगे तो तीन गुणा साठ बटे ग्यारह करेंगे, ठीक है। तो यहां पर हम इसको करेंगे तो नौ छक्के चौवन, चौवन यानी कि पांच सौ चालीस बटे ग्यारह, तो ग्यारह चौके चौवालीस, उनचास सही एक बटे ग्यारह, और इसको काटेंगे तो छह तीन अट्ठारह, एक सौ अस्सी बटे ग्यारह, यानी ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह छक्के छियासठ सही चार बटे ग्यारह। तो ये आपका बनेगा। एक बार तो बनेगा कब, देख लो आप लोग, नौ बजकर के बनेगा भाई, सॉरी नौ बजकर नहीं, छह बजकर के बनेगा, छह बजकर के शुरू वाला टाइम, तो छह बजकर उनचास सही एक बटे ग्यारह मिनट पे बनेगा एक बार तो, और एक बार बनेगा आपका छह बजकर सोलह सही चार बटे ग्यारह मिनट पे, ठीक है। चलो क्लियर हुआ भाई, समझ में आ गए दोनों प्रश्न, क्लियर हो गए। चलो अगला क्वेश्चन देखो भाई, अगला क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट, यही इसी पे कर लेते हैं। मैंने आपसे कहा सात से आठ के बीच, सात से आठ के बीच नब्बे डिग्री का कोण का कोण कितने बजे बनेगा, कितने बजे बनेगा? फटाफट आंसर देना है आपको सभी ने, सभी को आंसर करना है मेरे भाई, सभी को आंसर करना है। बताइए भाई वर्मा जी, फटाफट बताओ। एक बार सभी लोग सेशन को शेयर कर दें लाइव में, और लाइव के बाद जितने भी छात्र देखेंगे प्लीज अगर आपको वैल्यूबल लगे क्लास के, हाँ लाइव ये क्लास आपकी वैल्यूबल रही थी, तो आप प्लीज स्टेटस जरूर लगाइएगा अपना, फेसबुक इंस्टाग्राम जो भी आप चलाते हैं उस पर, और मुझे भी टैग कर दीजिएगा इंस्टाग्राम पे। आईडी आप जानती हैं सीजी विवेक चौधरी है मेरी इंस्टाग्राम आईडी, सीजी विवेक चौधरी। तो जब भी आप अगर स्टेटस लगाते हैं तो टैग जरूर कर देंगे, तो मेरे तक मैसेज आता है कि आपने टैग किया है, ठीक है। और बड़ा धन्यवाद रहेगा आपका अगर आप ऐसा करते हैं तो, ठीक है। चलिए, तो यहाँ भाई सात से आठ के बीच निकालना है, तो एक बार तो सात में प्लस के तीन करेंगे, सात और तीन दस, दस गुणा साठ बटे ग्यारह करेंगे एक बार तो, ठीक है। उसके बाद एक बार हम सात में से तीन माइनस करेंगे तो सात में से तीन माइनस करें, चार गुणा साठ बटे ग्यारह करेंगे, दोनों से आप आंसर निकालेंगे, आपका आंसर आ जाएगा भाई। कैसे करोगे देखो भाई, यहां से हमें अगर प्रश्न करना पड़े तो दस छक्के छह सौ बटे ग्यारह हो गया, और ये आपका हो गया छह चौके चौबीस, दो सौ चालीस बटे ग्यारह हो गया। और दो सौ चालीस बटे ग्यारह को काटोगे तो ग्यारह दूने बाईस, और और ग्यारह दूने बाईस, ग्यारह एकम ग्यारह, तो आपका हो जाएगा ये इक्कीस सही नहीं, चार सौ बीस को काटेंगे तो ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह दूने बाईस, एक तो हो जाएगा आपका इक्कीस सही नौ बटे ग्यारह, और एक आपका हो जाएगा छह सौ में काट लो इसको ग्यारह से छह सौ को, तो ये आपका हो जाएगा भाई चौवन सही छः बटे ग्यारह, चौवन सही छः बटे ग्यारह मिनट। दोनों आंसर आपके सामने है, लेकिन पूछे कितने बजकर, तो आंसर होगा सात बजकर, तो सात बजकर चौवन सही छः बटे ग्यारह मिनट पे बनेगा, और ये आपका सात बजकर के इक्कीस सही नौ बटे ग्यारह मिनट पे बनेगा। मैं आपको बना के दिखाता हूँ, ठीक है, मैं आपको बना के दिखाता हूँ, इनको नोट करो। जैसे घड़ी है, ये घड़ी है, तो एक बार सात बज के चौवन मिनट, तो सात बज के चौवन मिनट होंगे, तो चौवन के आसपास आपका हो गया ये पचास चौवन। देखो ये जो कोण होगा लगभग ये नब्बे डिग्री का कोण होगा आपका सात बजकर के चौवन मिनट पे, ठीक है। एक बार बनेगा सात बज के इक्कीस मिनट, इक्कीस मिनट हो रहे होंगे सात बज के, तो वही आपका ये इधर रहता है लगभग बीस और एक इक्कीस, एक आपका ये नब्बे डिग्री का कोण बन जाएगा इधर, ठीक है। तो ये नब्बे डिग्री का कोण है, अगर आप इस प्रकार से इसे देखने लगोगे तो ये आपको नब्बे डिग्री जैसा ही लगेगा, हाँ या ना? दिख रहा है बिल्कुल, देखो नब्बे डिग्री का जैसा लगेगा ये, ठीक है। ये clear. Instagram ID CG Vivek Chaudhary है, डायरेक्ट मिल जाएगी भाई। <clears throat> चलें आगे, इतना क्लियर हुआ तो अभी हम नब्बे डिग्री के एंगल को भी समझ चुके हैं। कोई दिक्कत है किसी को? अगर किसी स्टूडेंट को नब्बे डिग्री के एंगल में कोई दिक्कत है तो ये बताओ, ठीक है। है किसी को दिक्कत? कोई दिक्कत है भाई? देखो मैंने अभी आपको बताया है एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बता दिया, नब्बे डिग्री का बता दिया, ठीक है, और मैंने बता दिया आपको नब्बे डिग्री, एक सौ अस्सी डिग्री और जीरो डिग्री। अब मैं बात करता हूं, मान लो आपसे बीस पच्चीस तीस डिग्री का कोई एंगल पूछ ले, कैसे निकालोगे? देखो यहां पर ध्यान दो, मैंने बताया तीस डिग्री के लिए प्लस माइनस एक करेंगे, साठ के लिए इतना करेंगे, नब्बे के लिए इतना, एक सौ बीस के लिए इतना, है ना, और एक सौ पचास के लिए इतना। मान लो कि चौबीस डिग्री का पूछ ले तो क्या करोगे भाई? प्लस माइनस चौबीस डिग्री का एंगल पूछ ले तब क्या करने वाले हो? तो कैलकुलेशन थोड़ी सी लेंथी हो जाएगी, लेकिन प्रश्न वही आसान हो जाएगा। ट्रिक आपकी हर जगह यही लगनी है। देखो करके दिखाते हैं एक प्रश्न आपको, इसको करो, देखो ये करिए, पांच से छह बजे के बीच वह समय ज्ञात कीजिए जब घड़ी की दोनों सुइयां चौबीस डिग्री के कोण पर होती हैं या जब घड़ी की दोनों सुइयां चार मिनट की दूरी पर होती हैं। करो भाई। प्रणाम पूनम कुमारी, प्रणाम। एक बार सेशन को सभी लोग शेयर करें भाई दबा के, ठीक है। बताओ आंसर। <clears throat> देखो कैसे करेंगे इसको, बोला प्रश्न बड़ा आसान है, कोई दिक्कत नहीं है। सर पांच से छह बजे के बीच हमसे पूछा है चौबीस डिग्री का एंगल। अब चौबीस डिग्री का एंगल जानते हो, ये चार मिनट की दूरी, बात तो एक ही है भाई, मिनट की सुई एक मिनट में छह डिग्री चलती है, तो चार मिनट में कितना चलेगी? चार छह चौबीस, चौबीस डिग्री का कोण बताएगी, ठीक है। और प्रत्येक कोण एक घंटे में दो बार बनता है, एक सौ अस्सी को और जीरो को छोड़ करके, तो ये भी आपका दो बार बनेगा। तो अब हमने क्या करना है, एक बार तो पांच में कुछ माइनस होगा, हाँ या ना, एक बार पांच में कुछ वैल्यू प्लस होगी, ये तो हम लोग जानते ही हैं, लेकिन वो कितनी प्लस होगी सर? जीरो डिग्री के लिए तो जीरो थी, तीस के लिए कितना थी? एक थी, चौबीस लिए चौबीस के लिए तो कोई ट्रिक बताई नहीं, तो निकाल सकते हैं ना किसी के भी लिए, किसी के भी लिए निकाल सकते हो। कैसे निकालोगे? देखो हम लोग जानते हैं, आप लोग बताना ना साथ के साथ, तीस डिग्री का जो एंगल था उसके लिए हम कितना प्लस माइनस कर रहे थे? तीस डिग्री का कोण निकालना होता था तो कितना प्लस माइनस कर रहे थे बताओ, फटाफट बताओ कितना प्लस माइनस कर रहे थे? बोला सर आप कर रहे थे प्लस माइनस एक, कितना कर रहे थे? प्लस माइनस एक कर रहे थे, हाँ या ना? हाँ या ना? अगर मेरे को एक डिग्री की वैल्यू निकालनी होती है तो मैं क्या करता हूं? बोला सर एक बटे तीस करते हो, हाँ या ना? हाँ या ना? अगर मेरे को चौबीस की वैल्यू निकालनी है, चौबीस डिग्री की वैल्यू क्या है, तो क्या करना पड़ेगा? एक बटे तीस गुणा चौबीस।
हाँ या ना? बोला बिल्कुल सही बात है सर, कोई दिक्कत नहीं, बड़ा आसानी से आपने समझा दिया। तो छह चौके चौबीस, छह पंजे तीस, तो चौबीस डिग्री की जो वैल्यू निकल के आई ना मेरे भाई, वो आई चार बटे पांच, चार बटे पांच। अब कोई दिक्कत है क्या? एक बार चार बटे पांच प्लस कर लो, एक बार चार बटे पांच माइनस कर लो, आंसर आपका आ गया। एक बार हमें माइनस करना है कितना, चार बटे पांच माइनस करना है चार बटे पांच, एक बार प्लस करना है चार बटे पांच, तो ये तो बच्चा बच्चा भी कर देगा भाई। वैल्यू कैसे आएगी देखो, पांच पंजे पच्चीस, पच्चीस में से चौबीस, सॉरी पांच पंजे पच्चीस में से चार कम करेंगे तो इक्कीस बटे पांच, तो एक तो वैल्यू आ गई। और अब हमें पांच पंजे पच्चीस और चार उनतीस, उनतीस बटे पांच, एक वैल्यू ये आ गई। अब जब प्लस माइनस करने के बाद मल्टीप्लाई क्या करना होता है, हमारी ट्रिक तो सबको याद ही होगी मेरे हिसाब से भाई, साठ बटे ग्यारह ट्रिक है, ये तो याद है सबको। बस ये ट्रिक अप्लाई करनी है आपको भाई, क्या करना है, गुणा साठ बटे ग्यारह, साठ बटे ग्यारह, यहां भी साठ बटे ग्यारह करना है। अरे नहीं एक मिनट, ये एक नहीं है, यहाँ पांच आएगा ना, पांच आएगा नीचे, मैं वही तो गलत लिख दिया यहाँ पे ग्यारह, ये उनतीस बटे पांच आएगा ना, पांच पंजे पच्चीस और चार उनतीस, उनतीस बटे पांच, ठीक है ओके। अब इस सिचुएशन को सॉल्व कर दो, आपका आंसर आ गया। अब दिक्कत ही क्या बची, अब दिक्कत ही क्या है, अब अगले महीने पेपर है तो क्या करें। देखो भाई यहां पर आपने क्या करना है, आप लोग पांच से काटेंगे तो बारह पंजे साठ बारह बार कट गया, पांच से बारह पंजे साठ बारह बार कट गया, इक्कीस गुणा बारह करो भाई, इक्कीस का मल्टीप्लाई बारह में करोगे तो कितना आएगा, इक्कीस गुणा बारह दो सौ बावन आएगा, इक्कीस दूनी बयालीस, दो सौ बावन आएगा, यानी दो सौ बावन बटे ग्यारह, दो सौ बावन बटे ग्यारह। और एक आ गया हमारा, इसको उनतीस में हम बारह का मल्टीप्लाई करेंगे तो उनतीस का मल्टीप्लाई तीन और ये हो जाएगा आठ, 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 चार, तीन, आठ, तीन सौ अड़तालीस, तीन सौ अड़तालीस बटे ग्यारह, एक ये हो गई वैल्यू। इसको ग्यारह से काटेंगे, ग्यारह तीन तैतीस, ग्यारह चौके चौवालीस, और ये ज्यादा हो जाएंगे, ग्यारह तीन तैतीस, तैतीस सही सात बटे ग्यारह, एक वैल्यू तो ये हो गई, ठीक है भाई। काट लो ना, ग्यारह से डायरेक्ट भाग कर लेना, और दो सौ बावन को काटोगे तो आपका आएगा ये बाईस, दो ग्यारह दूनी बाईस, बाईस सही दस बटे ग्यारह, बाईस सही दस बटे ग्यारह, एक वैल्यू ये आ गई। हटाओ, दोनों प्रश्नों के आंसर आ गए। तो एक बार तो आपका बनेगा भाई कितने बजे, एक बार तो आपका बनने वाला है मेरे भाई पांच बज करके कितना, बाईस सही दस बटे ग्यारह मिनट पे बनेगा, और एक बार बनेगा पांच बजकर तैतीस सही सात बटे ग्यारह मिनट पे बनेगा, ऐसा ही है, ठीक है। ये आपका दो बार बनेगा। अब समझ में आ गया नहीं आया, समझ में आ गया नहीं आया? स्टैटिक जीके की क्लास चलाएंगे भाई, थोड़ा समय नहीं मिल पाया यार।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। चलिए इतना क्रिस्टल क्लियर हो गया मेरे भाई। एक बार आप सभी लोग सेशन को शेयर कर दें तो मजा आ जाएगा। एक बार आप सेशन को शेयर कर देंगे दिल खुश हो जाएगा भाई, बाग बाग हो जाएगा दिल, बाग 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 जानते हो आप, मजा आ जाएगा भाई। अब आते हैं आगे। तैतीस नहीं सर इकतीस होगा, इकतीस होगा, कैसे होगा इकतीस भाई? अगर तीन सौ अड़तालीस को ग्यारह से भाग करेंगे तो तीन सौ अड़तालीस में आप ग्यारह से भाग करोगे तो ग्यारह तीन तैतीस हो गए। हमारा यहाँ पर कितना बचा एक, और भाई ग्यारह एकम ग्यारह, ठीक कह रहे हो भाई, सात, सात बटे ग्यारह, इकतीस सही सात बटे ग्यारह आएगा, ठीक कह रहे हो। तैतीस नहीं इकतीस सही सात बटे ग्यारह आएगा, सॉरी इकतीस सही सात बटे ग्यारह, ठीक है। ये हो गया आपका समय, ये हो गया समय, क्लियर हुआ? चलें आगे, देख लेना, कैलकुलेशन कर लेना, थोड़े बहुत मिस्टेक हो जाती है। तो ये आपका कोई भी कोण निकालने का तरीका था। अब आपका नेक्स्ट है मिरर इमेज क्लॉक, यानी जब घड़ी में आप मिरर इमेज को देखते हैं। दो मिनट में खत्म कर दूंगा कहानी, दो मिनट में, ठीक है ना। देखिए भाई यहां पर हमने देखा जैसे समय हो रहा था बारह बज के पैंतालीस मिनट, या देखो यहां पर कह रहा है ना बारह बज के पैंतालीस मिनट, देखो एग्जैक्ट कोई भी समय ले लो, मैंने कहा भाई ये है आपका बारह बजकर के पंद्रह मिनट का समय है। बोला ये घड़ी में कैसे दिखाई देगा, इसको मिटा दो, ये बारह बज के पंद्रह मिनट का समय है, बारह बज के पंद्रह मिनट का समय है। बोला ये मिरर इमेज में कैसा दिखाई देगा, तो मिरर में आपका लेफ्ट और राइट चेंज होता है, अप डाउन चेंज नहीं होता, अप डाउन मिरर इमेज में चेंज होता है। तो ये आपका ऊपर वाली सुई जो इधर है वो थोड़ा सा इधर आ जाएगी और ये सुई हमें कुछ इस प्रकार का समय दिखाई देगा, यानी ग्यारह पैंतालीस का समय दिखाई देगा। <clears throat> लेकिन आप एक ट्रिक से इस क्वेश्चन को आराम से कर सकते हो, एक ट्रिक के माध्यम से आप प्रश्नों को आसानी से कर सकते हो। वो ट्रिक मैं आपको बताऊंगा, इससे पहले एक और क्वेश्चन समझ लो। अरे क्या हुआ, इसको देखो, जैसे आपकी कोई रियल इमेज है, रियल घड़ी है, उसमें समय हो रहा है दस बजे कर दस बजे का। बोला सर ये समय मिरर में कैसा दिखाई देगा, तो लेफ्ट राइट ये जो दस पे है वो दो पे हो जाएगा, बारह वाला चेंज नहीं होगा, अप डाउन। तो ये आपको लगभग दो बजे का समय दिखाई देगा जो दस बजे का समय है। ये रियल इमेज है, ये मिरर इमेज है। क्लियर हो रही है बात? अब कुछ प्रश्नों को सॉल्व करने का प्रयास करते हैं मेरे भाइयों। अब कुछ प्रश्नों का प्रश्नों को करने का प्रयास करते हैं मिरर इमेज में। तो मिरर इमेज के लिए एक ट्रिक लिख लो आप, कॉन्सेप्ट तो आपको क्रिस्टल क्लियर हो गया। ट्रिक लिखो कि आपको हमेशा ग्यारह साठ में से माइनस करना होता है घड़ी को, घड़ी को, तो आपका दर्पण का आंसर आ जाएगा कि भाई दर्पण इमेज है। अगर कोई समय मान लो आपका ज्यादा है, बोला सत्रह बज करके अठारह मिनट के, अठारह बज करके, तो आप भाई टोटल हमारे पास चौबीस घंटे होते हैं, तो तेईस साठ में से माइनस कर दो दर्पण या घड़ी, तो आपका दर्पण आ जाएगा। ठीक है, ये आपकी ट्रिक है, ये आपको ध्यान रखनी है। देखो करके देखते हैं भाई मेरे, जैसे आपका कोई भी समय दे दिया, बोला भाई पांच बजे का समय है, पांच बजे का समय है, मिरर में कैसा दिखाई देगा। सात पंद्रह का समय है, मिरर में कैसा दिखाई देगा, है ना। और अठारह बजकर के पंद्रह मिनट का समय है या तीस मिनट का समय है, कैसा दिखाई देगा। अठारह बजकर के तीस मिनट का समय है, कैसा, ठीक है। करो इनको प्रश्नों को जल्दी फटाफट, कैसे करोगे? देखो भाई बड़ा सिंपल तरीका है। बोला सर पांच बजे का समय है, ग्यारह साठ में से माइनस कर दो, ग्यारह साठ में से पांच माइनस करोगे तो यहां पर भाई आपका जो है वो साठ का साठ आएगा, ठीक है। और ग्यारह में से पांच माइनस करोगे तो आप लोग जानते हो कि पांच के बाद छः सात आठ नौ दस ग्यारह छः बजेगा, छः बज कर के साठ मिनट, छः बज के सात मिनट को हम क्या कहते हैं, बोला सर सात बजे हमारा जो है वो समय दिखाई देगा, ठीक है। यानी पांच बजे का समय हमें क्या दिखाई देगा, सात बजे का, ठीक है, क्लियर है। आगे देखो, जैसे हमारा सात बज के पंद्रह मिनट में पंद्रह मिनट का समय है, इसको अगर ग्यारह साठ में से माइनस करोगे तो हम कैसे करेंगे भाई, सात यहाँ से और यहाँ से कितने, पंद्रह माइनस, तो पंद्रह का मतलब देखो दस में से पांच तो पांच बचा, इधर पांच में से एक कम कर दी चार, तो ये आपका आएगा सात और तीन दस, चार, चार बज के पैंतालीस मिनट का समय। ये समय ऐसा दिखाई देगा मिरर में। अठारह तीस का है तो तेईस साठ में से माइनस कर लो, तेईस साठ में से तीस और यहाँ से हमारे अट्ठारह, अट्ठारह और दो बीस, तो आपके ये बचे तीन और दो पाँच, और ये कितना बचेगा तीस, यानी पाँच बज के तीस मिनट का समय आएगा। नौ पैंतालीस का समय है तो ग्यारह साठ में से माइनस कर लो, ग्यारह साठ में से नौ पैंतालीस माइनस करोगे मेरे भाई तो आपका यहाँ पर कितना बचा पाँच, और यहाँ पाँच आ गया था एक पंद्रह, और ये नौ और दो ग्यारह, दो बज के पंद्रह मिनट का समय होगा। तो ये हमारा समय ऐसे दिखाई देगा। क्लियर है? सभी निकाल दोगे अभी? आराम से निकाल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी ना हमें, पक्की बात है।
ओके की रिपोर्ट है भाई साहब, आराम से निकाल सकते हैं। तो ये था मिरर इमेज। अब हम लोग वाटर इमेज की ओर बढ़ते हैं, वाटर इमेज की ओर बढ़ते हैं। देखो वाटर इमेज में मान लो आठ बज के पंद्रह मिनट का समय है, इसमें अप डाउन चेंज होता है, ध्यान रखना। तो बाहर है छः तीन नौ एक दो चार पाँच सात आठ दस ग्यारह। मान लो कि हमारा चार बजे का, ये कोई भी समय मान लो जो आपका मन कर रहा हो। मैंने कहा भैया कि तीन बज के या तीन बजे का समय है, तीन बजे का समय है, ठीक, तीन बजे का समय है फिक्स। तो तीन बजे आप लोग बताइए कि ये मिरर में कैसा समय दिखाई देगा। बोला सर साढ़े तीन बजे का समय दिखाई देगा, साढ़े तीन बजे का समय दिखाई देगा। इसको छोड़ो और आठ बीस का समय ले लो बेशक। तो देखो आठ बीस पे क्या होगा, ये सुई घंटे की इधर होगी और मिनट की सुई आठ बीस पे यहाँ होगी, ये घंटे मिनट की सुई ये होगी। अब इसको जब हम ऊपर लेकर के जाएंगे, यानी लेफ्ट राइट चेंज होता, अप डाउन चेंज होगा, यानी ये ऊपर जाएगा, तो ये आपके आठ पे सुई है, दस पे सुई रहेगी, दस के आसपास। और ये आपकी सुई एक ऊपर स्टेप है तो यहाँ रहेगी। तो ये आपका समय क्या दिखाएगा, दस बज करके दस मिनट का समय। लेकिन दस बज के दस मिनट का समय तब होता है, ये जो घंटे की सुई है ना मेरे भाई, ये यहाँ होती, यहाँ। अब दस पे बीस मिनट चलेगी, थोड़ा बहुत आगे नहीं जाएगी, जाएगी। तो यहाँ हमारा मिरर इमेज के अंदर तो फिक्स समय आ जाता है, लेकिन वाटर इमेज में हमारा फिक्स समय कभी आता नहीं है। तो हम इसके लिए जो ट्रिक इस्तेमाल करते हैं उसमें कभी-कभी माइनस का एक भी कर देते हैं, ठीक है, माइनस का एक भी कर देते हैं। हालांकि ट्रिक बड़ी आसान है, कोई आपको दिक्कत इसमें होने वाली नहीं है। जैसे वाटर इमेज की मैं ट्रिक आपको दिखाता हूं, वाटर इमेज में मैं आपको समझाता हूं, थोड़ा सा ध्यान देना। जैसे आपका समय दे रखा है एक बजकर के तीस मिनट का, बोला ये वाटर इमेज में कैसा समय दिखाई देगा, या आपको समय दे दिया भाई मेरे, कुछ भी समय दे दिया, इवन आठ बज के बीस मिनट का समय दे दिया, कैसा दिखाई देगा बताओ। ट्रिक से निकालना है तो ट्रिक है आपकी अठारह तीस। अठारह तीस में से अगर आप माइनस कर देते हैं वाटर इमेज तो आपकी क्लॉक आ जाएगी, यहाँ पे क्लॉक आ जाएगी। तो कर लो अब, कोई दिक्कत नहीं है आपको, कर लो अब, कोई दिक्कत नहीं है मेरे भाई। कैसे करोगे? अब कभी कभी क्या है ना, एक काम होता है कि भाई मान लो आपका आ जाए कि आठ बज के पचपन मिनट में से बताओ, तो अठारह तीस में से नहीं घटा सकते पचपन मिनट को। तो यहाँ पे हम क्या कर लेते हैं, दूसरी भाषा में इसी को हम ना एक घंटे को इधर मिनट की तरफ ले जाते हैं, तो इसी को हम सत्रह नब्बे भी कह सकते हैं। तो सत्रह नब्बे में से आप माइनस कर देंगे किसको, जल प्रतिबिंब को, तो आपका आंसर आ जाएगा भाई घड़ी का।
तो या तो सत्रह नब्बे कर लो, अगर टाइम कम है तो आप अठारह तीस में से कर लो, ठीक है। अब देखिए जैसे मैंने कहा आपसे एक बज के तीस मिनट का समय है, तो आप इसको क्या कर सकते हैं, अठारह तीस में से माइनस कर सकते हैं। अठारह तीस में से एक तीस माइनस किया तो जीरो जीरो, और ये आपका सत्रह बजकर सत्रह बजे, और सत्रह का मतलब आप जानते ही होंगे आई होप. सत्रह का मतलब क्या होता है, सत्रह बज रहे हो अगर घड़ी के अंदर तो सत्रह बजे का मतलब क्या होता है, पांच बजे, बिल्कुल ठीक। तो ये पांच बजे का समय होगा। तो आठ बजकर के तीस, सॉरी एक बज के तीस मिनट का मतलब क्या है कि वो पांच बजे का समय दिखाएगा, पांच बजे का समय दिखाएगा। मैं एक बार इसे प्रूफ करके दिखाता हूं, घड़ी में प्रूफ करके दिखाता हूं, डेढ़ बजे के समय को, है ना, डेढ़ बजे के समय को प्रूफ करके दिखाता हूं। एक मिनट रुकना जरा। देखो जैसे मैंने ये घड़ी बनाई, अच्छा पीछे बनी हुई है ना, उसमें काम करते हैं, जो बनाई थी वो मिटा दी क्या, चलो बना लेते हैं दोबारा ही, यहाँ बनाते हैं दोबारा। बारह छः तीन नौ एक दो चार पाँच सात आठ दस ग्यारह, ये है। अब जैसे मान के चलिए भैया आपका समय है डेढ़ बजे का, बोला डेढ़ बजे सुई एक तो सर रहेगी इधर, ये घंटे की सुई है, और मिनट की सुई रहेगी इधर। लेकिन क्योंकि ये वाटर इमेज में चेंज होगा तो ये मिनट वाली सुई तो ऊपर पहुंच जाएगी सीधी यहाँ, और जो एक स्टेप नीचे वो पहुंच जाएगी यहाँ, ठीक है, यहाँ। तो ये समय अब देखो जैसे डेढ़ बजे सुई होती है, आप एक बात बताओ मुझे, डेढ़ बजे घंटे की सुई एक और दो के बीच में होती है ना, तो ये कहाँ जाएगी, एक और दो के बीच में, तो ये जाएगी आपकी एक स्टेप चार और पांच के बीच में, ये यहाँ। तो हमें ये वाला समय दिखाई देगा। अगर मैं इसको मिटा दूं, इस वाले समय को मैं मिटा दूं, तो ये वाला समय आप लोग देखना क्या होगा। बोला सर ये पांच बजे का समय होगा। अरे भैया ये पांच बजे का समय भी नहीं हो सकता, घंटे की सुई चार के और पांच के बीच में कैसे हो जाएगी पांच बजे, नहीं हो सकती। तो फिक्स नहीं होता। हम क्या करते हैं, या तो इसको कहते हैं पांच बजे का समय, नहीं तो ये कहते हैं चार बजे का समय। तो आपके एग्जाम में फिक्स आंसर मैं बता रहा हूं नहीं होगा, या तो पांच बजे होगा, पांच बजे ना हो तो एक माइनस कर लेना, चार बजे आंसर होगा, ठीक है, चार बजे होगा, ठीक है। सर क्लास कितने बजे तक चलेगी? तो देखो भाई यहां पर आपने आप, आप लोगों ने देखा नेक्स्ट है आठ बज करके बीस मिनट का समय। तो जब हम आठ बज के बीस मिनट का समय ले रहे हैं तो हम कैसे करेंगे इसको भाई, आठ बीस को माइनस कर, आठ बीस को हम सत्रह सॉरी अठारह तीस में से माइनस कर देते हैं, कितना, आठ बजकर के तीस मिनट, आठ सॉरी आठ बज के बीस मिनट। तो यहाँ पे कितना बचेगा, दस तो ये बचे और दस ये बचे, दस बज के दस मिनट आंसर आएगा भाई, ये करेक्ट आंसर है। और अगर दस बज के दस मिनट आपके ऑप्शन में ना हो तो नौ बज के दस मिनट आपके एग्जाम में हो सकता है। तो या तो ये दे रखा होगा या आपको ये दे रखा होगा एग्जामिनर ने, दोनों एक साथ आएंगे तो दस दस आंसर करोगे, ठीक है। दोनों ऑप्शन में आ जाए, बोला पांच बजे भी है चार बजे भी है, तो पांच बजे आप रेफरेंस करेंगे उसको, करेक्ट, ठीक है। क्लियर हुई बात, चलें आगे। तो ये वाटर इमेज का खेल है, ये वाटर इमेज का खेल है, ये वाटर इमेज का खेल है। पांच बजे, ठीक है, बारह बजे, छह बज के पंद्रह मिनट, इनका आंसर आप लोग कीजिए फटाफट, क्या होगा इनका आंसर आप लोग कीजिए, इनका आंसर कीजिए फटाफट, क्या होगा। चलिए तो देखो ये एरर क्लॉक तक आपका, एरर क्लॉक आपका लास्ट टॉपिक है, ठीक है। और लास्ट टॉपिक को क्योंकि आप लोग स्टूडेंट बहुत कम जुड़े हुए हैं तो मैं सोच रहा हूं कि भाई अगले संडे में हम एरर क्लॉक का अलग से पार्ट लें, क्योंकि कम से कम हमारा एरर क्लॉक में दो घंटे की क्लास लगेगी और मुझे नहीं लगता कि आप दो घंटे जुड़े रहोगे यहाँ पे। आपका ये तो मैंने देख लिया कि सिक्सटी सेवेंटी स्टूडेंट थे स्टार्टिंग में जब आए थे लाइव, और अभी हमारे पास केवल थर्टी स्टूडेंट है। तो ये थर्टी जो स्टूडेंट है ये तो रुके रहते हैं और हमेशा रुके रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं है इनको। लेकिन बाकी के जो गायब हो गए वो इधर से उधर मगज मारते रहते हैं, उनको ये नहीं पता कि कहाँ से पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो कोई बात नहीं मेरे भाई, ये आपका टॉपिक हुआ कंप्लीट पूरा क्लॉक का। एक केवल टाइप बचा हुआ है इसके अंदर, कौन सा, एरर क्लॉक, एरर क्लॉक, इसको हम नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि अगर दोस्तों आपको Reasoning का स्पेशल बैच लेना है या हमारे ऑनलाइन टेस्ट लगाने हैं आपको, बिल्कुल फ्री मॉक टेस्ट हैं हमारे पास, हमारे एप्लीकेशन Competition Guru पर हंड्रेड परसेंट आपके फ्री हैं और पेड भी हैं, हालांकि ऐसा नहीं है केवल सारे फ्री हों, फ्री पेड दोनों हैं। तो आप यहां से देखेंगे तो ये टेस्ट, टेस्ट सीरीज का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ बहुत सारे टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएंगे। इसके अलावा यहाँ देखिए आप लोग, ये रहा ना UP police constable mock test, reasoning mock test, weekly mock test. अब वीकली मॉक टेस्ट आपके लिए बिल्कुल फ्री होते हैं, ठीक है, यहाँ कोई चार्ज नहीं होता है।
जैसे मैंने व्यू पे क्लिक किया तो ये आपका आज भी टेस्ट लगा था एसएससी सीजीएल वालों के लिए, शायद आपने दिया होगा या नहीं दिया होगा। जैसे ये है एसएससी सीजीएल मॉक टेस्ट, ठीक है, ये आप लोगों ने दिया था, ये आप लोगों ने क्या किया था भाई साहब, दिया था, समझ रहे हो। तो ये अगर आप देना चाहते हैं तो बिल्कुल फ्री है, और हर संडे को 12 बजे ये टेस्ट लगता है, हर संडे को 12 बजे बिल्कुल फ्री होता है और अलग-अलग एग्जाम्स के लिए होता है। और अगर आपको कोर्स लेना है Reasoning का स्पेशल, तो भाई इसकी फीस मात्र छह सौ निन्यानवे रुपये है, कंप्लीट बैच है, एक साल की वैलिडिटी है, ठीक है, एक साल की वैलिडिटी है, और ये 40% का डिस्काउंट मिल रहा है, तब आपको छह सौ निन्यानवे रुपये पर है। यानी एक बात का और ध्यान रखेंगे कि हमारा जो Reasoning के बैच होते हैं वो हर महीने आते हैं, या कोई भी बैच, जैसे Reasoning का हुआ, हिंदी का बैच हुआ, हर महीने ये बैच लॉन्च होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ना जैसे ये लिखा है कि न्यू बैच हर महीने एक तारीख से स्टार्ट होते हैं, ये तो ठीक है, लेकिन इसमें सबसे बड़ी खासियत ये है कि यहाँ पर हम भारी डिस्काउंट आपको आठ तारीख तक प्रोवाइड करवाते हैं। यानी एक तारीख से लेकर के आठ तारीख तक आपके बैच की जो फीस होती है वो मिनिमम फीस होती है कि कम से कम हम कितना रख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि हमारे यहाँ पर इन दिनों में एडमिशन ज़्यादा होते हैं। इसके बाद आठ तारीख से लेकर के पंद्रह तारीख तक हमारी फीस जो है वो छः सौ निन्यानवे रुपये रहती है, देन उसके बाद नौ सौ निन्यानवे रुपये हो जाती है। तो हर महीने अगर आप एक तारीख से लेकर के आठ तारीख के बीच बैच को बाय करते हैं तो आपको कम से कम फीस के साथ वो बैच देखने को मिलेगा। जैसे अभी इसकी केवल पाँच सौ निन्यानवे रुपये फीस है और आज तारीख कितनी है, सात। तो अगर कल तक आप इस बैच को बाय कर लेते हैं तो केवल आपको ये पाँच सौ निन्यानवे रुपये मिलेगा, लेकिन उसके बाद आपको छह सौ निन्यानवे रुपये में पंद्रह तारीख तक, उसके बाद ट्रिपल नाइन, ठीक है। बाकी कोई डाउट रहता है तो आप लोग जरूर बताइएगा। नेहा कह रही है कि रात को क्लास होगी, नहीं आज रात को क्लास नहीं होगी, क्योंकि मैं आज घर निकलूंगा सीधा यहाँ से क्लास के बाद, ठीक है। तो रात को क्लास नहीं होगी, हाँ कल से क्लास रेगुलर अपने समय पर चलेंगी सारी की सारी। तो आप लोग Competition Guru ऐप जरूर डाउनलोड कर लें, मॉक टेस्ट देना चाहते हैं बिल्कुल फ्री, तो जरूर से आप Competition Guru ऐप डाउनलोड कर लें। यहाँ पे करंट अफेयर्स वगैरह ये सारी चीज़ें जो है फ्री हैं यहाँ पे, जैसे टेस्ट सीरीज में बहुत सारी टेस्ट सीरीज आपकी डालेंगे और अभी काम चल रहा है हमारा रेगुलर, तो आप लोग जरूर से टेस्ट देंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। कोई डाउट हो तो आप पूछो। नमस्ते, राम राम, धन्यवाद। मेरी तरफ से एंड है। आपको कोई डाउट हो, कुछ परेशानी हो तो आप पूछ सकते हैं। ओके।